यही है तमन्ना, बने बाबा तुम सा, चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए। यही है तमन्ना, बने बाबा तुम सा।
यही है तमन्ना, बने बाबा तुम सा, चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए। हमें तो वतन की बहुत याद आए, हमें तो वतन की बहुत याद आए। किस काम की है पुरानी ये दुनिया, बड़ी प्यारी है वो निराकारी दुनिया।
विदेही बनेंगे प्रभु संग चलेंगे, परम शांति आनंद अनुभव करेंगे।
देखो इशारों से कोई बुलाए,
देखो इशारों से कोई बुलाए,
हमें तो वतन की बहुत याद आए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए। मुद्दत है गुजरी बिछड़े वतन को, मिला क्या यहाँ पर लगा करके मन को।
ये तुमने बताया हुआ खेल पूरा, जगत का ये नाटक रहा न अधूरा।
यहाँ की नशे कोई अब जी को भाए,
यहाँ की नशे कोई अब जी को भाए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए। यादों में बाबा तेरे मन मगन हो, भूला हो संसार, भूला ये तन हो।
तभी पुष्प वर्षा हो गूंजे बधाई, उड़ो प्राण मेरे चलो ले विदाई।
फरिश्तों की महफिल है, आँखें बिछाए,
फरिश्तों की महफिल है आंखें बिछाए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए। यही है तमन्ना बने बाबा तुम सा।
यही है तमन्ना बने बाबा तुम सा। चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए। हमें तो वतन की बहुत याद आए। हमें तो वतन की बहुत याद आए।
ओम शांति। मुरली का सार है मीठे बच्चे, तुम्हें अभी अल्लाह मिला है तो सुलटे बनो, अर्थात अपने को आत्मा समझो। देह समझना ही उल्टा बनना है। मीठे बच्चे, तुम्हें अभी अल्लाह मिला है तो सुलटे बनो बच्चे, अपने को आत्मा समझो। देह समझना ही उल्टा बनना है। अच्छा देखो, अपने को कभी देह नहीं समझना। देह समझना वरना उल्टा हो जाना, उल्टा लटकना, उल्टा आ जाना। आत्मा समझो, जो सत्य स्वरूप है तुम्हारा, जो सत्य अवस्था है तुम्हारे, उस अवस्था में आ जाओ बच्चे, जो तुम आत्मा हो। चिंतन करो बच्चे अपने से, देह समझकर कब तक चलेंगे और आत्मा में कब आएंगे, अपने से चिंतन करो। बाप बस छोटी सी बात कह रहा है कि अपने में आ जाओ। और बच्चे देखो, रोज की मुरली में एक ही बात आती है कि अपने को आत्मा समझो, अपने को आत्मा समझो। और वो भी कितनी बार आता है बच्चे, अनगिनत बार आता है। देखो, एक ही पाठ तुम्हें रोज की मुरली में पढ़ाया जाता है, वो भी अनगिनत बार, कि अपने को आत्मा समझो, अपने को आत्मा समझो। समझ की बात है बच्चे, चिंतन करो और इस अवस्था में आ जाओ। देखो, ध्यान दो, क्योंकि बच्चे इस बात पर सबसे पहले गौर करो। द्वापर युग से लेकर देहाभिमान में कर्म करने के कारण तुम्हारी आत्मा माया के पास है।
तो बच्चे, द्वापर युग से देह अभिमान के वश कर्म करते करते तुम्हारी आत्मा माया के पास चली गई है। इस बात को ध्यान से समझो, इस बात पर गौर करो बच्चे। इसलिए तुम्हें अपनी उपस्थिति महसूस नहीं होती बच्चे, क्योंकि तुम्हारी आत्मा उपस्थित ही नहीं है। तुम्हें जो महसूसता आती है वो तुम्हारे आत्मा की नहीं है बच्चे। आप हमें बताओ, किसी ने शरीर छोड़ा है, पुनर्जन्म में किसी और शरीर में चला गया है, उसके जन्म दिवस पर या मृत्यु दिवस पर जो उसे बुलाया जाता है, क्या आत्मा आती है? चेक करो बच्चे, कौन आता है। सब समझ की बात है बच्चे, बस चेक करो कौन आता है। वैसे ही सेम बात है, तुम जब घड़ी घड़ी अपने को आत्मा देखते हो तो क्या तुम उपस्थित हो रहे हो पूर्ण रूप से? तो कौन उपस्थित हो रहा है? और जब तुम अपने आप को आत्मा नहीं देख रहे हो, उस कॉन्शियसनेस में नहीं हो, तो कौन उपस्थित है? बच्चे, जब भी व्यर्थ संकल्प चले, निगेटिव संकल्प चले, आत्मा नहीं है। आत्मा शुद्ध है, पवित्र है। आत्मा को पता ही नहीं है व्यर्थ क्या होता है, निगेटिव क्या होता है, वो कैसे चलता है, कैसे चलाया जाता है, आत्मा को पता ही नहीं है। आत्मा सिर्फ शुद्ध है, पवित्र है सदा के लिए। उसको गलत, पाप, दुष्टता कुछ पता ही नहीं बच्चे। आत्मा सदा पवित्र है, बस आत्मा उपस्थित नहीं है। तब जो व्यर्थ चल रहा है वो माया चला रही है। तब जो निगेटिव संकल्प उठ रहे हैं माया उठा रही है। बच्चे, बाप जैसे कहता है, कल भी कहा, जिन रोया तिन खोया। बच्चे, कल भी मैंने तुम्हें बताया, आज भी बता रहा हूँ। जब तुम रोते हो, रोने के बाद जिस सेकंड तुम रोए, उसके बाद से तीन घंटे के लिए तुम्हारी आत्मा तुम में उपस्थित नहीं हो सकेगी। कुछ भी करो, कितना भी आत्मिक स्थिति करो, कितना भी योग लगाओ, कितनी भी मुरलियाँ पढ़ो, एक सेकंड रोने के बाद मन से या मुख से, मन आँखों से, तीन घंटे के लिए, एक प्रहर के लिए आत्मा उपस्थित नहीं रहती, गई आत्मा। फिर तुम मुरली में मेरे सम्मुख बैठो या कमरे में जाकर टेंट में बैठो या जहाँ भी योग लगाओ, मुरली पढ़ो, आत्मा नहीं है। तीन घंटा पुरुषार्थ करने के बाद कहीं वो कॉन्शियसनेस उतर आएगा। ध्यान से चेक करो इस बात को। तुम्हारी आत्मा बच्चे माया के लोक में है, तुम्हें खबर नहीं है। माया के लोक में है बच्चे, तुम्हें पता ही नहीं है। घड़ी घड़ी जब तुम अपने को यहाँ आत्मा देखोगे, देखते देखते कौड़ जुड़ते जुड़ते ऊर्जा आते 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 ऐसी ऊर्जा यहाँ क्रिएट हो जाएगी कि उस सीट पर आत्मा आकर सेट हो सके। आत्मा बॉडी कॉन्शियसनेस की सीट पर कभी सेट नहीं होती, उसको सिंहासन लगता है। सोल कॉन्शियसनेस का सिंहासन लगता है। पहले प्रिपरेशन करना पड़ेगा, घड़ी घड़ी ऊर्जा को क्रिएट कर कर, फिर प्रॉपर सफिशिएंट जितनी चाहिए उतनी ऊर्जा क्रिएट होने के बाद आत्मा के वह विराजमान होती है। फिर तुम्हें पूर्णत्व की अनुभूति होती है। ये जो तुम बार बार अपने को आत्मा समझ रहे हो, आत्मा देख रहे हो, वो बस आत्मा को लाने का प्रयास है माया के लोक से। इसे ध्यान से समझो। सोने के बाद सपने कौन दिखाता है? कैसे सपने आते हैं? कौन दिखाता है ये? किस लोक में लेके जाते हैं तुम्हें? ध्यान से चेक करो बच्चे, सारी समझ की बातें हैं, सारी की सारी। तुम प्रोसेस को ध्यान से समझो। तुम्हारी आत्मा खो गई है बच्चे, तुम इसीलिए बाप कहता है माया के किसी भी नाज नखरे में नहीं जाओ। तुम्हारे देह और देह के जितने भी संस्कार हैं वो सब माया के हैं। अगर उन संस्कारों को तुमने खाद दी, पानी दिया, तो माया और कड़ी होगी।
इसलिए भक्ति में गाया है, तुम्हें संग बैठूं, तुम्हें संग खाऊं, तू जहाँ रखे जैसे रखे, जो खिलाए जो पिलाए जो पहनाए। इससे माया के संस्कार समाप्त होते हैं। माया के संस्कारों को संभालोगे तो माया कड़ी होगी। मर्जी तुम्हारी बच्चे, पर प्रोसेस समझो ध्यान से। तुमसे श्रीमत क्यों नहीं पालन होती? क्योंकि बच्चे आत्मा उपस्थित नहीं है। आत्मा और मेरी श्रीमत तोड़े इम्पॉसिबल है बच्चे, इम्पॉसिबल है। आत्मा मेरी श्रीमत तोड़े, आत्मा और परमात्मा के साथ ना रहे, समर्पित ना हो जाए, इम्पॉसिबल है। कुछ भी हो जाए आत्मा को पता है इस संसार में परमात्मा के अलावा मेरा कोई नहीं है। आत्मा परमात्मा को छोड़ के कहीं नहीं जाती बच्चों। सारे लक्षणों को देखो, आत्मा को यही लगता है परमात्मा कुछ कहे और हम कुछ करें। वो मनमत से कुछ नहीं करती कभी, उसका मन होता ही नहीं है। क्या करूं मैं मनमत से? आत्मा के अंदर मनमत का कोई संस्कार नहीं है, वो तो माया का संस्कार है। परमत का कोई संस्कार नहीं है, वो तो माया का संस्कार है। अभी भी मनमत चलती है, परमत में अच्छा लगता है, आत्मा नहीं है बच्चे, माया उपस्थित है। माया को अपनी ही बात अच्छी लगती है, दूसरों की बातें अच्छी लगती है। आत्मा मम्मा में उपस्थित थी, इसलिए मम्मा को संसार की कोई बात अच्छी नहीं लगती थी। संसार की किसी बात को मम्मा देखती नहीं थी। न मम्मा को कभी कोई, न मम्मा को कभी कोई किसी पदार्थ में आनंद आया, न मम्मा को कुछ पहनने का अच्छा रॉयल शौक था। नहीं बच्चे, आत्मा उपस्थित थी। ब्रह्मा बाप की और मम्मा की कहानी पढ़ो, सुनो, देखो, वीडियो है तो देखो, वहां आत्मा उपस्थित है। तो वो कैसे है? बाप जो कहता है बच्चे ब्रह्मा बाप समान बनो, वो और कुछ नहीं है। आत्म उपस्थिति में कैसे रहना है, कैसे चलना है, क्या बात करनी है, क्या करना है, ये सिर्फ ब्रह्मा और मम्मा में दिखेगा। तुम उससे फॉलो करो, बात समाप्त। आत्म उपस्थिति ही बता रहा हूं मैं तुम्हें, बाकी कुछ भी नहीं बच्चे। समझ की बात है सारी। बच्चे चिंतन कर अपने से पूरा पूरा, आत्मा उपस्थित है क्या? और तुझे अगर नहीं लानी है तो मुझे कोई आपत्ति नहीं, मेरी कोई जोर जबरदस्ती नहीं कि तू आत्मा ला माया के लोक से। तुझे अगर अच्छा लग रहा है कि माया के लोक में रहने दो बच्चे, माया के लोक में तेरी आत्मा इसका प्रमाण है। तेरा देह और देह के संबंधों में अखूट प्यार है, अति प्यार है।
ये प्रमाण है बच्चे कि आत्मा नहीं है, माया उपस्थित है। माया को जहां से तन मिला उसी से प्यार है। तन के मित्र संबंधी, तन की आवश्यकता है, तन की सारी व्यवस्था, ये माया को अच्छा लगता है। आत्मा को तन की किसी व्यवस्था में कोई इंटरेस्ट नहीं है। आत्मा आत्मा है बच्चे। चेक कर अपने आप को, तेरी आत्मा को देख, उपस्थित है क्या? समझ है बच्चे। चौबीस घंटे बच्चे आत्मा की ही बातें करना पड़ेगा। ऐसे लगातार बहुत काल का अभ्यास और बार बार यहाँ आत्मा के लिए सिंहासन तैयार करना पड़ेगा, तब जाके माया के लोक से आत्मा आएगी। समझ है बच्चे। बताओ हमें, कोई जेल में कैद है और बार बार रोज उसके परिवार वाले जेलर के पास जा रहे, थाने में जा रहे, रोज जा रहे, सरकार के पास जा रहे, भल बड़े गुनाह किए हैं, रोज लगातार जा रहे, एक मास, दो मास, तीन मास, चार मास, एक साल, एक दिन सरकार छोड़ेगी कि नहीं छोड़ेगी? एक दिन जरूर छोड़ेगी, कितना भी बड़ा गुनाह हो, कुछ ना कुछ सरकार उपाय बताएगी, ऑप्शन बताएगी और कहेगी ठीक है चलो आप इन्हें लेके जाओ, हम रिहा करते हैं। सेम माया करती है, रोज अपनी आत्मा को लेके आओ अपने अंदर, घड़ी घड़ी यहाँ आत्मा को उपस्थित कराओ, घड़ी घड़ी। तो माया देखेगी सच में इसे आत्मिक स्थिति में आना है, इसकी कड़ी दिल है, बड़ी दिल है। तो माया कहेगी ठीक है, आपकी आत्मा को हम रिहा करते हैं, आप लेके जा सकते हो, और आत्मा उपस्थित हो जाएगी। ऐसे नहीं आएगी चलते फिरते। माया भी देख रही है, क्या तुझे तेरे शरीर के प्राणों से प्रिय तेरी आत्मा है? अगर है तो हम दे देंगे, उतना प्रयास कर रहा है तो। मना मेरी आत्मा वापस पाने के लिए मेरा शरीर भी चला जाए तो भी मंजूर है, पर मुझे मेरी आत्मा वापस चाहिए। इतनी कशिश पक्की कि मुझे मेरी आत्मा वापस चाहिए, कुछ भी हो जाए। समझ है बच्चे, चिंतन की बात है सारी। वो मूवी है ना क्लैश ऑफ टाइटन, पुरानी ओल्ड 1981 की, ये तो 2000 की है जो आप सबने देखी, वो 1981 या 82 की है समथिंग। उसमें प्रॉपर दिखाया है, वो बच्ची जाती है छोटी सी शैतान के पास, कहती है मर्सी ऑन मी, मेरी आत्मा मुझे वापस करो, मुझ पर दया करो।
आप जो बोले मैं करने के लिए तैयार हूँ, बस मुझे मेरी आत्मा वापस दे दो, मर्सी ऑन मी। बच्चे जिंदा गई ना, बात भी कर रही है ना, क्या मांग रहे? आत्मा। इसका अर्थ क्या है? बच्ची में आत्मा नहीं है। भल बच्ची आत्मा की बात कर रही है कि मुझे मेरे आत्मा दे दो, मुझ पर दया करो, मुझ पर करुणा करो, अच्छे गुणों की अच्छी बातें कर रही है, पर क्या मांग रही? आत्मा। इसका अर्थ क्या है? आत्मा मांग रही है तो आत्मा नहीं है अंदर। वही तो बच्चे मैं तुझे समझा रहा हूं कि तेरी आत्मा तुझ में उपस्थित नहीं है। दिन रात तुझे तेरी आत्मा को पाने के लिए प्रयास करना पड़ेगा। यहां तक कि मेरे तन का कुछ भी हो जाए, बस मुझे मेरी आत्मा वापस चाहिए। तब बच्चे तू आत्मा पर काम कर पाएगा। आत्मा ही नहीं आए तो योग कौन सा करेगा? गुण शक्तियां कौन सी धारण करेगा? पांच स्वरूपों की ड्रिल किसको कराएगा? मुरली किसको सुनाएगा बच्चे तू? सकाश किससे कौन कहा देगा? समझ है बच्चे, प्रॉपर समझ तू। ऐसे अंधकार में ना चल, अंधश्रद्धा में ना चल, ब्लाइंड फेथ, ऐसे विश्वास रखा और चले। प्रॉपर विधियों को समझ बच्चे, अच्छे से विधियों को समझ। विधियों को समझेगा तो प्राप्ति हो जाएगी। आत्मा खो गई है बच्चे, समय लगेगा। ब्रह्मा बाप को भी समय लगा, मम्मा को भी समय लगा अपनी आत्मा को वापस लाने में बच्चे। ऐसे नहीं कि मैं शिव बाप ब्रह्मा तन में आया और ऑटोमेटिकली ब्रह्मा बाप की आत्मा जागृत हो गई या वापस आ गई। नहीं बच्चे, ब्रह्मा तन मेरा सिर्फ इंस्ट्रूमेंट है। ब्रह्मा बाप को अपना पुरुषार्थ करना है। मैं उस तन में आया इसलिए आत्मा ऑटोमेटिकली आ जाएगी, ये सब धंधा नहीं होता बच्चे। उनको पुरुषार्थ करके अपनी आत्मा को लाना है। मेरा पार्ट अलग है, उनका पुरुषार्थ अलग है। वो तो बस एक इंस्ट्रूमेंट है जिनके द्वारा मैंने ज्ञान दिया, पर ऐसे नहीं कि इंस्ट्रूमेंट में मैं बैठा हूँ तो पुरुषार्थ से वो फ्री है। नहीं, पुरुषार्थ तो करना ही पड़ेगा बच्चे। समझ की बात है बच्चे। देख, वापस चेक कर अपने आप को। जब जब लाइट नहीं दिख रही है, सितारा नहीं दिख रहा है, आत्मा नहीं है बच्चों, ध्यान में रखना। ऊपर से मैंने बताया भी है तुम्हें, अगर सिर्फ लाइट दिख रही तो तुम त्रेता वाले हो, सिर्फ सितारा दिख रहा है तो तुम सतयुग वाले हो, प्रजा। सितारे में कुछ गुण शक्तियां, मन बुद्धि संस्कार दिख रहे तो शायद तुम साहूकार हो।
सितारे में सारी गुण शक्तियां दिख रही, मन बुद्धि संस्कार, और अपने प्रति यूज भी कर रहे हो अच्छे से, अपने प्रति। रॉयल फैमिली वाले हो, सितारे में सारी गुण शक्तियां दिख रही, विश्व के प्रति यूज कर रहे हो, तो बच्चे तुम राजा महाराजा हो। समझ की बात है। देखो अपने आप को क्या दिखता है, मैंने स्पष्ट दे दिया ज्ञान। लाइट त्रेता, सितारा प्रजा, गुण शक्तियों के साथ थोड़े बहुत, साहूकार गुण शक्तियां है दिख रही पर पूरी स्पष्ट नहीं हो रही। रॉयल फैमिली अपने प्रति गुण शक्तियां इस्तेमाल करने वाले दिख भी रही, और राजा महाराजा है विश्व के प्रति गुण शक्तियां इस्तेमाल करने वाले। इन सब में तुझमें क्या लक्षण दिखते देख बच्चे, अपने आप को चेक कर, वो तेरी दिशा है। आगे बढ़ना चाहे तो बढ़ सकता है, तेरी अपनी मर्जी, तुझे जो अच्छा लगे कर, तुझे जो ठीक लगे। समझ की बात है बच्चे, चिंतन कर अपने से पूरा पूरा, तेरी आत्मा तुझ में उपस्थित है क्या? सब समझ की बात है। सारे संसार की आत्मा माया लेके गई है, सारे संसार की, इसलिए कठिनाई हो रही है परिवर्तन में, क्योंकि मैं कोई देह का परिवर्तन करने के लिए नहीं आया हूं, मैं कोई प्रकृति का परिवर्तन करने के लिए नहीं आया हूं, मैं आत्माओं का परिवर्तन करने के लिए आया हूं। पर आत्मा ही अगर उपस्थित नहीं है तो मैं किसका परिवर्तन करूं, किसको ज्ञान दूं बच्चे? सब समझ की बातें हैं सारी की सारी। चिंतन कर बच्चे, जब जब तू अशुद्ध बातों में है, चिंता में है, आत्मा नहीं है, डर में है, भय में है, आत्मा नहीं है बच्चे, क्योंकि आत्मा के गुण नहीं है। तू डिस्टर्ब है, नाराज है, उदास है, आत्मा नहीं है। जब जब बच्चे काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार और उनके बाल बच्चों के संकल्प उठ रहे, आत्मा उपस्थित नहीं है। सिंपल बात, घड़ी घड़ी आत्मा को लाना पड़ेगा, घड़ी घड़ी। सब समझ की बात है। जब तू पूर्ण आत्मिक रूप से शांति में है, आत्मा आके बैठेगी। तू सुख स्वरूप अवस्था में है, आत्मा आके बैठेगी। तू प्रेम स्वरूप है, आत्मा आके बैठेगी। पर हल्का भी इरिटेट हुआ, आत्मा गई, आत्मा उपस्थित नहीं रह सकती। ध्यान से उसका साइंस समझो, उसकी सारी बातें, विधि विधान समझो, वो कब आती है और कब जाती है, ध्यान से समझो। बाप क्यों कहता है सदा खुशी में रहो, खुशी कभी कम नहीं होनी चाहिए। क्या कहा है खुशी के लिए?
तन जाए पर खुशी ना जाए। खुशी गई कि आत्मा गई बच्चे? मैंने कहा ना, खुशी ही आत्मा की प्रॉपर्टी है। खुशी गई कि आत्मा गई। जब जब तू खुश नहीं है बच्चे, आत्मा उपस्थित नहीं है, तू कितना भी कहे तू आत्मा है, आत्मा है, आत्मा है। इतने लंबे वर्षों से बच्चे तू स्वमान कर रहा है, पर स्वमान क्यों नहीं सिद्ध हो रहा है? बल्कि कितने किए होंगे तूने जब से तू ज्ञान में है, तुझे तो सब याद है। मैं मास्टर सर्वशक्तिवान आत्मा हूँ, मैं मास्टर ज्ञान सूर्य आत्मा हूँ, अनगिनत है। रोज कहता रहता है मैं परम पवित्र आत्मा हूँ। स्वमान सिद्ध क्यों नहीं हो रहे? क्योंकि जिसे सिद्ध होना है वो उपस्थित नहीं है, इसलिए स्वमान सिद्ध ही नहीं हो रहे। कोई स्वमान सिद्ध नहीं होगा बच्चे, क्योंकि स्वमान सारे आत्मा के, देह के है ही नहीं। उससे विपरीत देह की एक बात बोल के देख, संस्कार बन जाता है, क्योंकि माया उपस्थित है। देह से संबंधित एक बात उच्चारण करके देख मन ही मन, कितने लंबे समय तक वो वाइब्रेशंस या घूमते रहते हैं, क्योंकि माया उपस्थित है। आत्मा उपस्थित होती तो बच्चे आत्मा का सब चलता। बच्चे सब चिंतन की बात है, चिंतन करना चाहिए, कभी सोचना चाहिए। 1936 से बाप एक ही बात कह रहा है, बच्चे अपने को आत्मा समझो, बच्चे अपने को आत्मा समझो। इतने लंबे अरसे से बाप एक ही बात कह रहा है, ऐसे क्यों? समझ है बच्चे, देह समझना ही उल्टा बनना है। देह समझा कि उल्टा बनोगे बच्चे? देह नहीं समझो, भले तुम सीधे चल रहे हो पर उल्टे हो जाओ, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा, उल्टे हो जाओ। देह समझने से ही भूत बन जाते हो। समझ है बच्चे, इसलिए बाप कहता है बार बार निंदा स्तुति, मान अपमान, हर बात की परीक्षा करो स्वयं की, हर बात की, कि किसी ने निंदा कराई तो हम ऊपर नीचे तो नहीं होते ना। अगर ऊपर नीचे हो रहे हो माना माया उपस्थित है। किसी ने स्तुति कराई तो अच्छा लग रहा है, माया उपस्थित है। इस कलयुग की स्तुति माया को अच्छी लगती है, उसे निंदा अच्छी नहीं लगती। इस कलयुग का मान उसे अच्छा लगता है, उसे अपमान अच्छा नहीं लगता। कलयुग में जिसने निंदा स्वीकार करी वही पर आत्मा है। कलयुग में जिसने घड़ी घड़ी अपने आप को अपमानित किया, कराया, वही पर आत्मा उपस्थित है। समझ है बच्चे, चेक कर अपने आप को, तेरी अवस्था कैसी है, तुझ में आत्मा उपस्थित है क्या, चेक कर बच्चे ध्यान से। और बच्चे आत्मा अगर उपस्थित नहीं तो काम क्या करेगा, कैसे करेगा, कितना करेगा, बता ना तुम अपने ऊपर। तू ही नहीं है, समझ है, बता मुझे। संकल्प नहीं कट कर रहे, तेरे परिवार के सदस्य में, लौकिक परिवार के सदस्य के शरीर के अंदर कोई दूसरी भटकने वाली आत्मा प्रवेश हो गई, तुझे पता है ये दूसरी आत्मा है। वो कह रहे मुझे चाय दो, देगा, मेरी ये व्यवस्था करो, करेगा। तो उसके पास भी जाएगा क्या उसको समझाने के लिए कुछ? आत्मा अगर दूसरी उपस्थित है तो नहीं जाएगा बच्चे तू, क्योंकि तुझे पता है तेरे परिवार का सदस्य नहीं है ये, कोई और आत्मा आ गई इसके अंदर जिसके अपने नाज नखरे हैं, जिसके अपने शौक हैं। क्या करेगा? तू दूर चला जाएगा उससे। बाप भी वही समझा रहा है, तुझ में भी यही अवस्था हो चुकी है, माया आ चुकी है। समझ है बच्चे, माया आई, ध्यान से चेक कर, तुझे पांच सिर है, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार, तुझे खबर नहीं है बच्चे, तू भी पंचानन है, पांच सिर वाला माया रूप में है तो, आत्मा रूप में है तो एक ही है। समझ है बच्चे, समझदार बन, पूरा पूरा चिंतन कर अपने से, देख तुझ में क्या है, तू चेक कर। जैसे उस बच्चे की तू व्यवस्था करने के लिए राजी नहीं जिसके अंदर दूसरी आत्मा आई है, सेम बात अपनी तू क्या व्यवस्था कर रहा है, समझ की बात है बच्चे। बल्कि बच्चे घड़ी घड़ी तुझे अपनी आत्मा को खींचना है माया के लोक से, घड़ी घड़ी आत्मा को उपस्थित कराना पड़ेगा, घड़ी घड़ी। मैं नहीं कह रहा हूं किसी को ये करो, थोड़ा सा तकलीफ भरा है माया के हिसाब से, पर करने के लिए हिम्मत लगती है। हर मिनट का अलार्म लगाना आत्मिक स्थिति का, हर मिनट का, हर मिनट अलार्म बज रहा है, ताकि हर मिनट भले 10-20 सेकंड ही से आत्मिक स्थिति में बैठ सके। इसलिए पहले से कहा तकलीफ भरा है माया के लिए, क्योंकि हर मिनट अलार्म बजेगा, कोई खाने की बात नहीं है, हर मिनट। अब बच्चों से करा है ना बाबा ने, पुराने स्थान पे हर मिनट में दस सेकंड आत्मिक स्थिति, हर मिनट में दस सेकंड आत्मिक स्थिति। फिर बच्चे चालीस पचास सेकंड सेवा करते थे, वापस दस सेकंड रुकते थे। अलार्म बजता था, एक बच्चे को बिठा के रखा था, बच्चा मिनट का अलार्म बजने के बाद बोलेगा आत्मिक स्थिति। हर मिनट में दस सेकंड कराई है बाबा ने। ऐसे नहीं मैं ऐसे बोल रहा हूँ, बच्चों से कराया है सब। हर मिनट में दस सेकंड। उससे क्या होता था, दस सेकंड आत्मिक स्थिति करने के बाद अगले दस सेकंड तक रुक जाते थे, बीस सेकंड हो गए। फिर पता है अभी एक मिनट आएगा तो उससे पाँच चार सेकंड दस सेकंड पहले ही एक याद होती थी कि अभी एक मिनट होने आएगा। मना तीस सेकंड ऐसे ही होती थी हर मिनट में। पर अगर तेरे देह के संस्कार है तो मैंने कहा ना तकलीफ भरा है। लंबे समय के लिए बाबा ने कराया है बच्चों से, हर मिनट में दस सेकंड। एक दो बच्चों को खास बिठाया ही था, जहाँ सेवा चल रही है, दो हॉल है तो बीच में बच्चा बैठता था, उधर भी आवाज़ जाए इधर भी आवाज़ जाए, उसका काम है अलार्म देखना। जैसे अलार्म बजेगा वो बच्चा अनाउंस करेगा आत्मिक स्थिति हर मिनट में। फिर वही वापस कहेगा दस सेकेंड होने के बाद ओम शांति। ये है बच्चे भट्टी, ऐसी होती है। समझ की बात है सारी, पर माया के संस्कार ना हो तो कर पाओगे, वरना कठिन है बच्चे ये सब, बड़ा कठिन है बच्चे, बड़ी पढ़ाई है। हर मिनट में दस सेकंड के लिए अपने को आत्मा देखना, फिर भी पचास सेकंड तुम्हारी माया को मिले, दस ही सेकंड आत्मा को दे रहे। देखा जाए तो उल्टा करना चाहिए, हर मिनट पचास सेकंड आत्मा को देखना है और दस सेकंड की छूट देनी है। फिर बाबा कहता है एटलीस्ट यहाँ से शुरुआत करो, हर मिनट दस सेकंड आत्मा देखेंगे, हर मिनट दस सेकंड। देखो बच्चे, मैं तो रोज विधि विधान बताता हूँ अनगिनत, जिसका मन होगा अपने से करेगा, नहीं होगा तो मैं भी क्या बताऊँ ना, मैं क्या जोर ज़बरदस्ती करूँ तुझे। जोर ज़बरदस्ती करना मेरा काम नहीं है बच्चे, वो कभी मैं करता भी नहीं हूँ। सब समझ की बात है सारे, तू चिंतन कर अपने से पूरा पूरा।
सच में बच्चे, तुझे तेरी आत्मा वापस चाहिए, तू चैन से नहीं बैठेगा, चैन से बैठ ही नहीं पाएगा जब तक आत्मा वापस ना आए। बेचैनी ही रहेगी, हाइपर टेंशन जब तक आत्मा वापस ना आए। किसी ने कहा क्या हो गया, बहुत टेंशन में लग रहे हो। हम अपनी आत्मा को वापस लाने के टेंशन में हैं। हमारी आत्मा शैतान लेकर गया है। हम टेंशन में इसी बात को लेकर है कि हमारी आत्मा कैसे वापस आएगी। हाइपर टेंशन बच्चे चेक कर, ऐसे चलते फिरते माया नहीं देगी बच्चे, तो कितना भी प्रयास कर वो नहीं देगी, बिल्कुल नहीं देगी। तुझे लगता होगा चलते फिरते तुझे आत्मा मिल जाएगी, नहीं बच्चे, ये नहीं होगा। तुझे हाइपर टेंशन में जाके अपनी आत्मा को लाना पड़ेगा। एक मिनट में दस सेकंड, बीस सेकंड, घड़ी घड़ी आत्मा, हर मिनट। ऐसे नहीं अमृत वेले किया और सीधा नुमाज शाम कर ली और रात को सोने से पहले, नहीं बच्चे, ये तो लगातार चलना चाहिए, लगातार। समझ है बच्चे, रुकना नहीं है। सब समझ की बातें हैं। रुकना क्यों है, किस बात के लिए रुकना है? जब तक मंजिल ना मिले, मंजिल तुम स्वयं हो, तब तक रुकना नहीं है, थकना नहीं है। दुनिया को जो कहना है कहने दो, परिवार जो करे सो करे, मुझे अपने आप को पाना है। उनकी व्यवस्था करनी, उनका ध्यान रखना है, कर्तव्य पूरे करने, लौकिक में है तो, पर मुझे अपने आप को पाना है। मनुष्य की मौत मुझे मरना नहीं है, मैं आत्मा हूँ, मुझे आत्मा को मुक्ति, जीवन मुक्ति में जाना है। कीड़े मकोड़ों की, मनुष्यों की मौत मुझे मरना नहीं है, मुझे गति सदगति में जाना है। समझ है बच्चे, बड़ा कठिन प्रयास है, बड़ा कठिन है, बड़ी ऊंची मंजिल है बच्चे ये, बड़ी ऊंची, इसलिए बहुत ध्यान देना पड़ता है हर बात पर। फिर बाहरी रूप से कुछ भी हो जाए उसका परिणाम अंदर नहीं आना चाहिए, किसी भी रूप से। परिणाम अगर अंदर आया तो बच्चे गफलत हो जाएगी, फिर आत्मा वापस नहीं आ पाएगी। और मैंने दोपहर को समझाया ना आपको, आत्मा वापस लाने की चेष्टा करोगे तो परिणाम कितने भुगतने पड़ेंगे, कितने परिणाम सामने आएंगे। उन सारे परिणामों को लेकर अगर तैयार है तो करो प्रयास, वरना बच्चे भूल जाओ।
भूल जाओ कि आपकी आत्मा आएगी, समझ की बात है। बहुतों ने 1936 से इस ज्ञान को अति लाइट ले लिया है, सत्संग से भी लाइट ले लिया है, अति लाइट, इसलिए कुछ प्राप्ति नहीं हो पा रही। ये पढ़ाई है, पढ़ाई के रूप में कभी देखा भी नहीं, समझा भी नहीं किसी ने, इसलिए उन्हें समझ में ही नहीं आ रहा है वो कर क्या रहे हैं, ये चल क्या रहा है। समझ की बात है। बस अभी मुझे बेंचेस लगाने बाकी है, बोर्ड लगाना बाकी है स्कूल कॉलेज की तरह, ताकि तुम्हारा एक अवेयरनेस आ जाए कि ये स्कूल है, ये कॉलेज है। तुम्हें नोटबुक, तुम्हें नोटबुक देकर बुलाना बाकी है, पेन पेंसिल कंपास बॉक्स, ताकि एक अवेयरनेस आ जाए कि तुम पढ़ने के लिए आए हो। समझ है बच्चे, चिंतन करो। देखो बच्चे, होता है तो कोशिश करो। दुनिया की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं, तो थियोरी और प्रैक्टिकल का क्या क्या वो लेके आते हैं, स्टडी करो दुनिया की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ का। और यहाँ इस थियोरी और प्रैक्टिकल के लिए क्या क्या चाहिए वो सब लिख दो कि जो भी कोई इस भट्टी में आएगा उसे ये सब लेके आना है अपने साथ, क्योंकि तुम तीन दिन के लिए एक स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में आ रहे हो। एटलीस्ट कहीं से तो कॉन्शियसनेस जग जाए कि हम पढ़ने के लिए आए, पढ़ने के लिए आए, बेचारा कहीं से तो अपना उद्धार कर ले, वरना वो आएगा बाबा से मिलने के लिए आए, वरना बेचारे को लगेगा बाबा मिलन के लिए आ रहे, परमात्मा दिखेगा, परमात्मा मिलेगा, परमात्मा से बात करेंगे। बच्चे इससे क्या होगा बता? तूने मुझे ब्रह्मा तन में देखा, पीयू तन में देखा, दादी तन में देखा, यहाँ देख रहा है, क्या मिला? अगर पढ़ाई नहीं है तो क्या मिला तुझे? तूने दृष्टि ली, टोली ली, क्या मिला बता जरा। परमात्मा ने तुझसे पूछताछ की, दो चार बातें की, क्या मिला, क्या पाया तूने इन सबसे? और वही कोई बच्चा दूर रहकर पढ़ रहा है, मिला बहुत कुछ। समझ की बात है। टीचर को देखकर, गुरु को देखकर, टीचर गुरु से मिलकर मिलेगा क्या? उनकी बात तो माननी चाहिए, वो जो कह रहे हैं प्रैक्टिकली करना चाहिए, अनुभव करना चाहिए। तो बच्चों देखो, कहीं से तो सब में ये जागृति हो जाए कि ये पढ़ाई है, हमें आत्मा की पढ़ाई पढ़नी है।
हमें परमात्मा की पढ़ाई पढ़नी है, राजयोग की पढ़ाई पढ़नी है, बस कहीं से तो जागृत हो जाए। बेंचेस लाने से जागृत होगा तो बेंचेस मंगाओ, मुझे कोई आपत्ति नहीं, बेंच पे बिठा दो, बोर्ड लगा दो स्कूल कॉलेज की तरह, उस पर बैठकर पढ़ाएंगे, या बड़ा बोर्ड रखो, कहीं से तो पढ़े बच्चे। बाप को यही लगता है कैसे भी करके पढ़े, पढ़ना बहुत आवश्यक है, पढ़ेंगे नहीं तो फिर उपयोग नहीं बच्चे। सब समझ की बातें हैं, हर बात समझ की है बच्चे। पढ़ाई के बिना कुछ नहीं मिलेगा बच्चे, तुम्हें पढ़ना ही है। जैसे अपने शरीर को लेकर पढ़े हो वैसे आत्मा को लेकर पढ़ो। समझ है बच्चों। बच्चे ज्ञानी वही जिसे स्वयं की पूर्ण पढ़ाई है, ज्ञानी वही है। आपको अगर किसी ने कहा इसे क्या कहते हैं, इसे क्या कहते हैं, ये क्या है, आप कहोगे अरे मूर्ख हो क्या, तुम्हारा नाक तुम्हें पता नहीं, इसे नाक कहते हैं, इसे आंख कहते हैं, इसे कान कहते हैं। सेम बात है, ये मन है, ये बुद्धि है, ये संस्कार है, ये गुण शक्तियाँ दिव्य गुण है। पता नहीं क्या तुम्हें बच्चे, तुम्हें अपनी पढ़ाई नहीं है क्या, यही कहेंगे ना। सेम बात है बच्चे, देख अपने आप को, तू अगर अपने को ही नहीं जान पाया तो तू कैसा ज्ञानी बच्चे, कैसा आध्यात्मिक। तू अपने को आध्यात्मिक कहता है और तुझे आत्मा के बारे में कुछ नहीं पता। तू अपने आप को स्पिरिचुअल कहता है और स्पिरिट को ही नहीं जानता बच्चे, न स्पिरिट की अवस्था में स्थित है, कैसे अपने आप को स्पिरिचुअल कहेंगे बच्चे। देख, विचार कर पूर्ण रूप से, तो देख, चेक कर, तू राजी है क्या पढ़ाई पढ़ने के लिए? मेरे हिसाब से तो हर घंटे में दस सेकंड अपने से, किसी और को अपने अलार्म से डिस्टर्ब ना करते हुए अपने से अगर तू आत्मिक स्थिति कर पाता है ऐसे लंबे समय के लिए, तो शायद तेरी आत्मा वापस आए तो आए, वरना बच्चे कुछ कह नहीं सकते। क्या कहे और, आएगी कि नहीं आएगी? हर मिनट में दस सेकंड मिनिमम बोल रहा हूं मैं, कम से कम दस सेकंड देखना ही देखना है।
और कोई ऊंचा ज्ञानी होगा ना, हर मिनट में 20 सेकंड देखेगा। उस 20 सेकंड में भी वो क्या करेगा? आत्मा को भी देखेगा, मन, बुद्धि, संस्कार, शांति, पवित्रता, सुख, प्रेम, शक्ति, सहन शक्ति, सामना, परखने की सहयोग, नम्रता, दृढ़ता, अंतर्मुखता, आनंद। देखा, वापिस एक मिनट हुआ, वापिस मन, बुद्धि, संस्कार, शांति, पवित्रता, सुख, प्रेम, शक्ति। वापिस एक मिनट हुआ, वापिस मन, बुद्धि, संस्कार। इसे कहते हैं पक्का पढ़ने वाला, पक्का। थोड़ा और आगे बढ़ेगा, फिर वापिस हर मिनट में बुद्धि, ज्ञान, निर्णय शक्ति, इतर शक्ति, विस्तार में जाएगा वो। समझ है बच्चे, बाकी तेरी अपनी मर्जी, तुझे जो अच्छा लगे वो घड़ी घड़ी अभ्यास करेगा अपना स्वयं का। तो बच्चे देख तू करता है क्या, नहीं किया तो जीवन ऐसी व्यर्थ जाएगी बच्चे। आधा ज्ञान ना ले, लेगा तो पूरा ले बच्चे, और तेरा ही ज्ञान है। चौरासी जन्म मन बुद्धि संस्कार गुण शक्तियां नहीं बदलते, एक बार लेना है और चौरासी जन्म उसके साथ चलना है। यहाँ स्कूल कॉलेज में कितना भी पढ़, अगले जन्म में वापस पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि वो समाप्त हो जाती है पढ़ाई पहले जन्म की। समझ है बच्चे, जो अविनाशी है उसे तू पक्का क्यों नहीं करता बच्चे? सदा के लिए सिर्फ 21 जन्म क्यों? वर्षे के सत त्रेता के 21 जन्म क्यों? ऐसे क्यों नहीं? द्वापर के भी जन्म मेरी आत्मिक स्थिति कुछ न कुछ रहेगी, कलयुग में भी थोड़ी बहुत बचेगी आत्मिक स्थिति, आत्मा का ज्ञान थोड़ा बहुत किसी न किसी रूप से रहेगा। इतना पक्का कर, आत्मा का ज्ञान, आत्मिक स्थिति का ज्ञान कंफर्म हो जाए बच्चे तुझे। समझ है बच्चे, चिंतन कर पूरा पूरा अच्छे से चिंतन कर और देख, बाप बताता है सुन के छोड़ना नहीं, वरना वो छूट जाएगा। देख तू ही अनुभव कर, तूने कितनी मुरली सुनी, तूने कितना चिंतन किया, आज तूने क्या क्या सुना, क्या क्या नहीं सुना, अनुभव क्या कहता है। जैसे बाबा का वो बच्चा, आज भी उनका मैसेज आया, मुरली के सारे पॉइंट्स लिख के भेजे, भले दूर बैठा है, छह मास पहले आया था, बाबा ने महाकाल रूप में अच्छी खासी डांट लगाई थी, आज भी दिल पर है क्योंकि पढ़ाई पढ़ रहा है, आज भी दिल पर बैठा है। बाप ने वही संदेश भिजवाया, बाप सदा साथ है, ऊंच पद पाने के लिए पढ़ाई पढ़ते रहो, आगे बढ़ते रहो।
चलते रहो, जब ड्रामा होगा, भाग्य होगा, आ जाना, पर पढ़ाई पढ़ते रहना, पढ़ाई नहीं छोड़ना बच्चे। बहुत अच्छा लगा सुनकर, कल के मुरली में ही कहा ना बाबा ने, क्या मुरली सुनी, कितने पॉइंट सुने, कल ही कहा था ना शायद, क्या क्या सुना क्या क्या नहीं, निकाल के भेज दिए उन्होंने। समझ है बच्चे, पढ़ने वाले बच्चे बाप को पसंद है, तो भी पढ़। आज मैंने क्या क्या सुना बाप से, बाबा ने क्या क्या सुनाया, तो इसमें से मुझे क्या क्या धारण करना है, क्या क्या नहीं है, क्या क्या थोड़ा बहुत है, क्या मुझे और बढ़ाना है, क्या पक्का है। ये है पढ़ाई बच्चे, समझ की बात है सारी। चिंतन करो बच्चे अपने से, पूर्ण रूप से चिंतन करो। अपनी आत्मा को बच्चे अगर नहीं पा सके अंत तक ही सही, तो इससे बड़ी कोई बदनसीबी नहीं है संसार में। खुशनसीबी यही है, अंत तक ही सही अपने आप को पाना। जल्दी पाए तो मजा आ जाएगा संगम का, पर अगर जल्दी नहीं पा सके तो कोई मजा नहीं आएगा, कोई आनंद नहीं आएगा, कोई मौज नहीं आएगी अगर जल्दी नहीं पा सके तो। समझ की बात है बच्चे, पूरा चिंतन करो, अपने को पाओ। मेरे हिसाब से मैंने कहा ना, हर मिनट जो पुरुषार्थ करता है, आत्मा को पाना है तो आत्मा का पुरुषार्थ हर मिनट वही पुरुषार्थ है। ऐसे नहीं कि बस हर घंटे में दो तीन मिनट किया, नहीं बच्चे, हर घंटे में तीन मिनट किया, ट्रैफिक कंट्रोल भी ज़्यादा से ज़्यादा अगले तीन मिनट याद रहेगा, और तीन मिनट आने से पहले तुझे याद रहेगा, पर हर मिनट याद रहा तो संस्कार बनता है वो संस्कार। समझ की बात है बच्चे, सारी समझ की बात। हर मिनट, हर मिनट अगर कोई कुछ करता है संस्कार बन जाता है, कड़ा संस्कार होता है। हर मिनट संकल्प चलाने हैं, हर मिनट बुद्धि से उस दिशा में देखना है, हर मिनट उस प्रकार के संस्कारों को इमर्ज करना है, बाबा को याद भी करना है हर मिनट में दस बीस सेकेंड, पांच मिनट में क्यों, एक घंटे में तो बिल्कुल नहीं, हर मिनट में, हर मिनट दस बीस सेकेंड बाबा को याद, ड्रिल करनी है हर मिनट में। अनादि आदि पूज्य ब्राह्मण फरिश्ता हो गई पांच सेकंड। बाप तो कहता है एक सेकंड में पांच सौ रुपये याद आने चाहिए। दिन भर इसी में खोए हुए, इसी अवस्था में, इसी अभ्यास में सकाश भी देना है हर मिनट एटलीस्ट एक गोला।
एटलीस्ट एक किरण, एक लाइट गई हर मिनट। जो करना है हर मिनट करो, फिर देखो परिवर्तन। तुम भी अचंभित हो जाओगे, शौक हो जाओगे, इतने जल्दी तुम्हें परिवर्तन मिलेगा हर मिनट करोगे तो। समझ है बच्चे, माया को आने की मार्जिन नहीं मिलेगी, बुद्धि उसी में व्यस्त रहेगी, बड़ा आनंद आएगा, बहुत ही ज्यादा। व्यर्थ और निगेटिव के लिए मार्जिन नहीं बचेगी। जो करना है हर मिनट कर, फिर देख मजा। संस्कार बना की बना क्षण में, हर मिनट। बच्चे अपने को आत्मा समझो, देह समझना ही, देह समझना ही उल्टा बनना है। देह में नहीं रहो बच्चे, देह में रहोगे फंस जाओगे, ध्यान देना, बाकी तुम्हारी अपनी मर्जी। बच्चे देह जानवर कॉन्शियसनेस है, एनिमल कॉन्शियसनेस है शरीर, इसलिए मनुष्य प्राणी कहा जाता है। ध्यान में रखना, तुम कोई मनुष्य प्राणी नहीं हो बच्चे, देवताओं की आत्माएं हो, तो अपने स्वरूप में आ जाओ। भले दुनिया हंसेगी, दुनिया तुम्हें पागल ठहराएगी जब तुम कहोगे तुम देवताओं की आत्माएं हो, हर्जा नहीं, छोटी सी बात है। वो मनुष्य वो क्या समझेंगे जो देवताओं की पूजा करते थे, करते हैं, वो देवताओं को क्या समझेंगे बच्चे? परमात्मा को समझना तो बहुत दूर की बात। किसी को भी भक्ति मार्ग वाले को पूछना, आप अपने इष्ट को जानते हो, जो भी आपके इष्ट देवता है उन्हें समझते हो, उनके बारे में आपको संपूर्ण ज्ञान है, तो कहेंगे ऐसी बातें नहीं करते। आपके इष्ट है बच्चे, आपको पता होना चाहिए सब। आपका अगर आपके इष्ट पर संपूर्ण प्रेम है तो आप सब जानते होंगे उनके प्रति। समझ की बात है, फिर जरा लाइट जल जाएगी। इसलिए बच्चे देहाभिमान में ना आओ, अपने को देह नहीं समझो। सबसे लोएस्ट कॉन्शियसनेस है ये ह्यूमन शरीर, मनुष्य शरीर, मानव शरीर, सबसे लोएस्ट कॉन्शियसनेस है इस धरा का। और मनुष्य को क्या लगता है, हम सबसे हायर कॉन्शियसनेस वाले हैं। किसी भी मनुष्य को लेके आओ, दुनिया के टॉप इंटेलिजेंट, बंदर भी उन्हें हरा देगा।
बंदर जितना तेज कुछ करके दिखाए, किसी भी जानवर को ले लो, उसके अंदर जो गुण है सेम वो मनुष्य करके दिखाए उतने रफ्तार में, तेजी से। क्या मनुष्य के पास बेहतरीन है बताओ जरा, जो मनुष्यों का जानवरों में नहीं है? क्या बेहतरीन है? कुछ भी नहीं बच्चे। मनुष्य के पास बेहतरीन। दुनिया का एक जानवर मुझे दिखाओ जो डिपेंडेंट है। एक जानवर, कीड़ा मकोड़ा चींटी, मनुष्य पूर्णता डिपेंडेंट है। पूर्णता समझ की बात है। दुनिया का कोई जानवर किसी पर भी डिपेंड नहीं है, इंडिपेंडेंट है सबके सब। समझ की बात है बच्चे। दुनिया के सारे जानवरों को फ्रीडम है, मनुष्य को बिल्कुल नहीं है। हर रूप से बंधा हुआ है मनुष्य, इसलिए सबसे लोएस्ट कॉन्शियसनेस है बच्चों। तुम्हें लगता है देवताएं होशियार बनाएंगे उनकी सेवा के लिए? अति होशियार, सबसे लोएस्ट कॉन्शियसनेस वाले बनाए देवताओं ने, ताकि उनकी बुद्धि सीमित रहे, वहां ही रहे, उससे बाहर ना निकले। मनुष्य को लगता है हमने विज्ञान को लेकर इतना विकास कर दिया है, हम बहुत ऊंचे हैं। बच्चे नहीं हो। तुमने कितना भी विकास किया फिर भी आज भी तुम दुखी हो। बंदर का कोई विकास नहीं हुआ फिर भी वो सुखी है। ध्यान से देखना उस बंदर को, कभी कोई बंदर रोता हुआ मिला है तुम्हें? रो रहा है बंदर दुख में। कभी कोई कुत्ता बिल्ली रोते हुए मिले? रो रहे दुख में, परेशान है। किसी बंदर को खाना नहीं मिला इसलिए परेशान है। देखा है कभी? समझ है बच्चे। मनुष्य में क्या नीचता नहीं बताओ, क्या नहीं है? जानवरों में क्या ऊंचता नहीं है बताओ। समझ है। सारे शक्तियों के वाहन, देवी देवताओं के वाहन जानवर है, कोई मनुष्य है किसी का वाहन? इतना इवॉल्व कॉन्शियसनेस वाला है ना, तो मनुष्य को वाहन क्यों नहीं बनाया किसी देवी देवताओं ने? लोएस्ट कॉन्शियसनेस है, मना उनका वाहन बने इतने भी पात्र नहीं है मनुष्य। उस कॉन्शियसनेस में तुम रहते हो। समझ है बच्चे।
चिंतन कर अपने से, तू फंसा हुआ है, इसलिए मनुष्य कॉन्शियसनेस से बाहर आ, सबसे लोएस्ट है। अरे बच्चे, बंदर भी देह और देह के संबंधों को भूल जाता है एक उम्र के बाद, हर जानवर भूल जाता है। ऐसा मुझे एक जानवर दिखा जिसका परिवार अंत तक उसके साथ रहता है, बस एक जानवर दिखा, कोई भी एक स्पेसीज दिखा मुझे, एक भी नहीं है। मनुष्य राजी नहीं है उस कॉन्शियसनेस से बाहर निकलने के लिए। ये मेरा, ये मेरा, समझ है बच्चे, सारी समझ की बात है। उल्टा मनुष्यों ने भी जानवरों को उसके कॉन्शियसनेस में लाया है। किसी के घर में कुत्ता है, उसका मालिक मर गया, दो दिन कुत्ता खाना नहीं खाता, वो भी आ गया मनुष्यों के कॉन्शियसनेस में। जंगल में होता है ऐसे कि किसी जानवर के बच्चे किसी जानवर ने मार दिए, खा गया तो भूखा रहेगा नहीं, वो अपना पेट भरेगा, चलेगा अगले रास्ते, अगले रास्ते चलता रहेगा, यात्रा करता रहेगा। समझ है बच्चे, मनुष्य कॉन्शियसनेस सबसे लोएस्ट कॉन्शियसनेस है। बच्चे कुछ भी करो, इस कॉन्शियसनेस से बाहर आओ। जब तक ये नहीं छोड़ते तब तक ये नहीं मिलेगा। समझ है बच्चे, इवन तुमने अपने आप को बंदर भी समझाना, फिर भी आत्मिक स्थिति में आ जाओगे, मैं गारंटी देता हूं। शेर भी समझा, सुअर भी समझा, फिर भी आत्मिक स्थिति में आ जाओगे। मनुष्य गलती से भी नहीं समझना, ये जानवर समझना नहीं है, मैं उदाहरण दे रहा हूं। समझ है, शेर को भी बड़ा वाहन दिखा देते हैं, तो शेर समझा तो तुरंत क्या याद आएगी? दुर्गा जी, शक्ति याद आएगी। सुअर समझा, वराह अवतार याद आएगा। बंदर समझा, वानर सेना याद आएगी श्री राम जी की। हर जानवर हायर कॉन्शियसनेस याद दिलाता है, ध्यान से देखना, बस मनुष्य नहीं दिलाता। हर जानवर बच्चे, आपने देखा है गधा, वो भी वाहन है ना, किनका है? शीतला देवी जी का, बरोबर है, वाहन है। उनको भी याद किया तो भी शीतला देवी जी की याद आएगी, शीतल हो जाओगे। पर मनुष्य को याद करने से गिर जाओगे।
इसलिए बाप कहता है देह और देह के संबंधों को भूलो, ध्यान से समझो। जितना याद करोगे देह और देह के संबंध, उतना कॉन्शियसनेस नीचे गिरेगा, उतना गिरेगा। बल्कि इनको देखकर आनंद आएगा। कभी कहीं जाते जाते गधा देखना खुशी होती है, दुख नहीं लगता बच्चे। ध्यान से ऑब्जर्व करना अपना कॉन्शियसनेस। कभी कोई सुअर देखा खुशी होते, लोअर नहीं होते। ध्यान से चेक करना। शेर देखने के बाद तो बात ही मत पूछो, किसी जू में गए बहुत अच्छा लगता है, हायर ऊर्जा है। बंदर देखने के बाद भी खुशी होती है, मजा आता है। माउंट में देखते थे, अपने घर में आते थे। समझ की बात है बच्चे। माना जानवरों को देखकर भी खुशी होती है, चूहे को देखकर भी डरते पर खुशी होती है। देखने के लिए आते हैं, अरे कहाँ है कहाँ है दिखाओ, खुशी होती है। वही इंसान, अरे जाने दो उन्हें, इधर से चलो। इंसान को देखने के लिए राजी नहीं है, कहते जाने दो, इधर रहो, वो उधर से निकल जाएंगे फिर हम यहां से जाएंगे। इंसान को देखने के लिए राजी नहीं है, इतना लोअर कॉन्शियसनेस है। और तू स्मृति कर रहा है, याद कर रहा है। अब तेरा क्या होगा बच्चे, अगर तू मनुष्य को ही याद करता रहेगा तो? बच्चे समझ है। कछुआ आया कल यहाँ, आपने उसको खिलाया पिलाया, पानी डाला, कैसे लग रहा था देखकर? सुकून लग रहा था। वही मनुष्य को देखे तो दिमाग उड़ जाता है, तकलीफ होती है, कब जाएंगे पता नहीं। किसी किसी मनुष्य को देखकर लगता है, किसी के मन में आते हैं ये मरेंगे तो अच्छा होगा, धरती पर बोझ है ना। क्या कॉन्शियसनेस है भाई, समझ की बात है बच्चे। इसलिए तू कहाँ मनुष्यों को याद करते बैठा है? सब समझ है बच्चे। मनुष्य कॉन्शियसनेस से बाहर आ बच्चे, सबसे लोअर कॉन्शियसनेस है, सबसे लोअर। तुझे अनुभव करना है, आत्मिक स्थिति का अभ्यास कर, आत्मिक स्थिति का अच्छे से कर, दो मिनट, पांच मिनट, दस मिनट, जो भी करता है, तुझे अच्छी अनुभूति होनी चाहिए थोड़ी तो आत्मिक स्थिति का। अच्छा मना तुझे वो अभ्यास करने के बाद दस बीस सेकेंड, एक मिनट नशा रहना चाहिए कि मैं आत्मा हूं, ऐसा अभ्यास कर। एक आध मिनट नशा रहा तो भी काफी। तुझे अनुभव है कि पांच मिनट अभ्यास करने के बाद एक मिनट का नशा रहता है।
पांच मिनट अभ्यास हो गया, नशा शुरू हो गया, अभ्यास से उठ गया ना, बस जाकर आईने के सामने खड़ा रहे और देख क्या होता है कॉन्शियसनेस में। खुद ही खुद को देख, देख क्या होता है, बस ऊपर से नीचे देख, सिर से पैर तक अपने आप को निहार और देख क्या होता है। इतना लोएस्ट है, समझ है बच्चे। खुद खुद को भी, माना खुद के देह को भी याद करे तो भी कॉन्शियसनेस गिर जाता है। तो दूसरे की बात छोड़ बच्चे, कहाँ तू देह की स्मृति में बैठा है। इसलिए बाप हमेशा कहता है, रहना है तो लाइट के शरीर में रहो या निराकारी अवस्था में सदा स्थित रहो, पर स्थूल कॉन्शियसनेस में गलती से भी नहीं रहना है। बाप को देखा है कभी स्थूल कॉन्शियसनेस में? शरीर को मैं खिलाता पिलाता आराम कराता हूँ, तुम्हारे साथ उठता बैठता हूँ, हंसता खेलता हूँ, पर कभी देखा है मुझे स्थूल कॉन्शियसनेस में? वही तो मैं तुझे समझा रहा हूँ बच्चे, स्थूल कॉन्शियसनेस में गलती से भी नहीं रहना, कॉन्शियसनेस पूरा गिर जाएगा, पूरा का पूरा। समझ है बच्चे, तेरे आत्मिक उन्नति में तेरे देह की स्मृति ही अड़चन है, बाकी और कुछ नहीं। संबंधी बात में, संबंधी बाद में बाबा बात क्या कह रहा है? देह और देह के संबंधों को भूलो, पहले अपनी देह। इसलिए सबसे बड़ा ऑब्स्टैकल तेरी स्वयं की देह है जो स्मृति में बैठे। देह कोई समाप्त करने की बात नहीं है, बस उसे विस्मृत करना है और अपने सत्य स्मृति में आना है कि मैं कौन हूं, तभी बच्चे यात्रा स्टार्ट होगी। समझ है, बाकी तेरी अपनी मर्जी, तुझे जो अच्छा लगे। बस मैंने सूत्र बता दिया, तुझे जो ठीक लगे कर, ना लगे जिसमें सुख मिले कर, आगे बढ़, मौज कर। प्रश्न है, किस एक बात को समझने वाले बेहद के वैरागी बन सकते हैं? उत्तर है, पुरानी दुनिया अब होपलेस है, कब्रिस्तान बनना है। यह बात समझ ले तो बेहद के वैरागी बन सकते हैं। बच्चों, कितनों को लगता है ये बात, पुरानी दुनिया अब होपलेस है, कब्रिस्तान है? कितनों को लगता है? जरा हाथ उठाओ। बहुत अच्छा। तो बच्चे कहाँ तक त्यागी है? होपलेस है ना पुरानी दुनिया, तो त्यागी कहाँ तक? कब्रिस्तान है ना, तो कब्रिस्तान छोड़ा कितना है? या आज भी कब्रिस्तान याद आता है, अपना लौकिक घर, जमीन जायदाद, लौकिक यादें कुछ बैठी है क्या दुनिया में? तुम्हारी दुनिया में स्मृति चेक कर।
देख, बाप कह रहा है ना, होपलेस है, कब्रिस्तान है, हाथ भी तूने उठाया है, पर कब्रिस्तान से मन कितना निकला है। कब्रिस्तान में जाने के लिए डरते हैं लोग, शमशान में डर लगता है कहीं भूत ना आ जाए, भूत ना पकड़ ले। तो आज भी स्मृति से तेरे लौकिक घर जाता है। और जो बच्चे दूर बैठे हैं, जो बच्चे भट्टी में आए, बच्चे तू कब्रिस्तान में रहता है, फिर क्या करे अभी बता जरा। समझ की बात, चिंतन कर पूरा पूरा। मैं भी कब्रिस्तान में ही रहता हूँ, जहाँ जाता हूँ कब्रिस्तान की भूमि मिलती है सेवा के लिए। आज तक कोई ऐसी प्योर, वो सबसे प्योर है, नॉर्मल रूप में मिली नहीं। जहाँ भी गया हूँ शमशान की भूमि में ही सेवा स्थान बना है। समझ है बच्चे, समझदार बन, देख अपने आप को चेक कर, चिंतन कर पूरा पूरा। तेरा मन कितना निकला है कब्रिस्तान से, या आज भी उस कब्रिस्तान में तेरा मन अटका है, कब्रिस्तान के घर में, वहां के देह और देह के संबंधी, फिर क्या है? भूत बच्चे हैं, भूतों के साथ बड़ा आनंद आता है। आप बिलीव नहीं करोगे, आपको पता भी नहीं ये बात। शमशान में जो रात को कब्रिस्तान में भूत घूमते हैं ना, उनका भी वहां परिवार होता है। ये सूक्ष्म परिवार जो इन्होंने बना लिया अपना, जैसे आपका अलौकिक ब्राह्मण परिवार सेम जैसे लौकिक में चलता है वैसे ही वहां चलता है, as it is, as it is, कोई फर्क नहीं। कोई लौकिक परिवार अगर एक साथ शरीर छोड़े और भटके शमशान में या कब्रिस्तान, सेम उनका होता है रोज का जो घर में करते। इसलिए तू कहाँ पर है, तू कर क्या रहा है कब्रिस्तान? बच्चे जो अपनी कॉन्शियसनेस में नहीं है वो मुर्दे हैं सब। तू जिंदा मुर्दों के साथ पाड़ बजा रहा है और तुझे लगता है ये मेरे फलाने, ये मेरे फलाने, ये मेरे फलाने, मर्जी तेरी, तुझे जो अच्छा लगे कर। समझ के बाद बजाना है बजा दे पार्ट। देखो हाथ उठाने में माहिर है तो पुरानी दुनिया अब होपलेस है, बरोबर है। फिर भी तू क्या कहता है, बाबा हमारे घर का मेंटेनेंस करना है, इसको अच्छे से कलर लगाने का काम हो जाए, ये घर ठीक ठाक हो जाए, इसकी व्यवस्था ठीक हो जाए।
बाबा इस साल दिवाली में, होली में नए कपड़े लेने का सोचा है? होपलेस है ना दुनिया। रस कहाँ से आ रहा है तुझे? घर में, वस्त्र में, बाजार में कोई नई सब्जी आई, वैरायटी आया, तुरंत सोचता है कुछ नया खा लूं। होपलेस है ना दुनिया। होप कहाँ से आ रहा है तुझे? मैं नहीं कहता नहीं खा, पर ये उमंग उत्साह कहाँ से आ रहा है? बाबा हमारे फलाने परिवार के सदस्य की नौकरी में बढ़ोतरी हो जाए, बिजनेस ठीक चले। होपलेस हो चुकी है ना दुनिया। तो तू संसार का होप कहाँ जगा रहा है, कहाँ दिखा रहा है तू? ये ठीक हो जाए, वो ठीक हो जाए, ये कहाँ से आ रहा है तेरे मन में? समझ है बच्चे, चिंतन की बात है। अगर सारी पुरानी दुनिया होपलेस है तो तू दुनिया को लेकर आशा क्यों रख रहा है? समझ की बात है बच्चे, चिंतन कर। यहाँ ये केप ऑफ गुड होप है, पता है Cape of Good Hope? Google करना क्या चीज है, कौन सा स्थान है। यहां नहीं आ रहा है तुम, यहां नहीं आ रहा है और वहां तुझे होप है। वाह रे वाह, क्या बात है भाई। कहते दुनिया का विनाश हो रहा था, तब जाके वहां सब बैठ गए। मूवी, मूवी भी है उसके ऊपर, देखना केप ऑफ गुड होप। समझ की बात है। क्या कर रहा है बच्चे तू, कहाँ है, कहाँ दुनिया में होप रखे बैठा है? सब होपलेस है बच्चे, किसी से आशा ना कर, निराशा ही मिलेगी। खुद खुद के पैरों पर खड़ा रहे। तेरा मन निकला है संसार से, देख चेक कर। समझ है बच्चे, तू मानता भी है, कहता भी है कि कब्रिस्तान, फिर भी वहां ही तेरा मन लगा है कब्रिस्तान में। और क्या कहूं मैं, समझ है बच्चों, सारी समझ की बातें। आपको लगता है बच्चों मेरे साथ रहे बिना, मेरे पास रहे बिना अंत में कोई मेरी याद में शरीर छोड़ेगा? लगता है आपको संसार में रहकर कोई याद में शरीर छोड़ पाएगा? इम्पॉसिबल है। अभी अगर मेरी याद में ही शरीर नहीं छोड़ा, मुक्ति नहीं मिल सकती। मुक्ति ही नहीं मिली, जीवन मुक्ति तो भूल ही जाना। इसलिए बच्चे तुझे बाप ये केप ऑफ गुड होप की राह दिखा रहा है, पर तुझे लेनी नहीं है। समझ की बात है बच्चे, चिंतन करना।
तुझे चिंतन करने के लिए भी समय नहीं है, बाकी तेरी मर्जी। तू संसार में रस ले रहा है और कहता है संसार होपलेस है। समझ की बात है। रोज सात बजे मुरली सुनने आएंगे बच्चे, मुरली सुनेंगे, घर जाएंगे। आज उत्तर भी दिया होगा बहुतों ने कि पुरानी दुनिया अब होपलेस है, कब्रिस्तान बनना है। घर जाएंगे, परिवार वालों को कहेंगे, सारा परिवार ज्ञान में, अरे चलो आज ये काम करना है, घर का करना है, ये करना है, वो करना है। अभी उत्तर दिया ये दुनिया कब्रिस्तान है और ये कब्रिस्तान का काम कर रहा है। घर जाके कहेगा आज खाने में क्या बन रहा है, परिवार वाले कहेंगे ये बन रहा है, ये नहीं दूसरा कुछ बनाते, इसको होप है कुछ अच्छा खाए। चलो आज शॉपिंग के लिए जाना है, नए कपड़े खरीदने सबके लिए, होप है इसको। आज सुबह उत्तर दे दिया सेंटर पर, होपलेस दुनिया है। तू कर क्या रहा है भाई? समझ है बच्चे, दिमाग तो ठिकाने पर है ना। ज्ञान सुन क्या रहा है, उत्तर दे क्या रहा है और कर क्या रहा है। देख जरा चेक कर, तू अपने को ठग रहा है बच्चे, पूरा पूरा ठग रहा है। तू कहता है इसमें स्वाद नहीं आ रहा है, मजा नहीं आ रहा, आनंद नहीं आ रहा। अरे बच्चे अभी तो उत्तर दिया ना होपलेस दुनिया है, अभी होपलेस में क्या स्वाद आएगा, क्या मजा आएगा, कब्रिस्तान में क्या आनंद आएगा। समझ है बच्चे, अभी तो तूने उत्तर दिया कि कब्रिस्तान है, कब्रिस्तान में कोई अन्न मिल रहा है, कोई कहेगा वहां पर कि इसको स्वाद नहीं आ रहा है। शमशान में कोई अन्न मिल रहा है खाने को, कहेंगे नसीब समझो मिल रहा है, स्वाद कहाँ देख रहे हो? समझ की बात है। वो शमशान में कब्रिस्तान में भूत जो घूमते हैं ना, उन्हें भी अकल है। वहां उन्हें कोई भोग मिलता है ना, तो किसी किसी भूत की आदत होती है, इसमें स्वाद नहीं, सच में दूसरा कान के नीचे बजा देता है, मिल रहा है नसीब समझ, खा अच्छे से, वरना भूखा रहेगा। आज के दिन जो मिला है खा ले भाई। वरना उन्हें भी समझ है, उन्हें भी समझ है। उस भूत ने जो कपड़े पहने हैं, मुक्ति तक कपड़े बदलेंगे उसके? नहीं बदलेंगे। मुक्ति तक घर बदलेगा उसका? नहीं बदलेगा। मुक्ति तक कोई वस्तु, व्यवस्था, पदार्थ बदलेगा नहीं। तू आशा करता, भूत से भी बड़ा भूत तू है। मनुष्य कॉन्शियसनेस में बैठा हुआ, रोज तुझे चेंज चाहिए, कुछ न कुछ चेंज चाहिए। वो भूत भी संतुष्ट है, समाधान स्वरूप है, तुझे समाधान ही नहीं है किसी भी रूप से।
समझ है बच्चे, चिंतन कर और अपना भाग्य पा। तुम जानते हो अब नई दुनिया स्थापन हो रही है। इस रुद्र ज्ञान यज्ञ में सारी पुरानी दुनिया स्वाहा होनी है। यही एक बात तुम्हें बेहद का वैरागी बना देगी। तुम्हारी दिल इस कब्रिस्तान से निकल गई है। बच्चे निकली है क्या देखो, कब्रिस्तान से दिल निकली है क्या, चेक करना, वरना बच्चे फंस जाओगे। इस पुरानी दुनिया से तुम्हें वैराग्य आया है क्या, या आज भी तुम पुरानी दुनिया की कोई बात ठीक करना चाहते हो? बच्चों पता है सबसे बड़े भूत कौन? ज्ञान में आकर जिन बच्चों ने पुरानी दुनिया की कोई भी बात मुझे ठीक करने को कही, वो सबसे बड़े भूत। बाबा मेरा शरीर ठीक करो, मेरे परिवार के सदस्यों को ठीक करो, मेरे परिवार के सदस्यों की नौकरी धंधा उनका सब उनकी जीवन ठीक करो, मेरी जीवन ठीक करो, हमारा रहने वाला जो घर है वो घर उसकी छत पानी नीचे आ रहा है उसे ठीक करके दे दो, मेरी ट्रेन की टिकट कंफर्म कराओ। ये सब सबसे बड़े भूत, सबसे बड़े भूत। समझ है बच्चे? एक बात बताता हूं, ध्यान से सुनना, ध्यान से समझना और आज से जो ठीक लगे करना। परमात्मा को इस संसार की, अपने जीवन की एक बात अगर कही ठीक करने के लिए, एक जन्म में जल्दी शरीर छोड़ोगे और भटकोगे। भटकना है तो जरूर कहना, कुछ न कुछ वर्ष, मास, दिन आत्मा रूप में भटकोगे, मुक्ति नहीं मिलेगी, तुरंत दूसरा शरीर नहीं मिलेगा, क्योंकि भूतों की दुनिया में भूतों की बस्ती को, भूतों की व्यवस्था को तूने ठीक करने के लिए परमात्मा को कहा, बल्कि जो परमात्मा पुरानी दुनिया को समाप्त करने के लिए आया है उसे तुमने पुरानी दुनिया की कोई बात ठीक करने के लिए कहा। एक बात से एक जन्म के लिए भटकोगे। उस दिन कहा ना मांगने का लेटर लिखो, यही वो बात है। तुझे क्या लगा परमात्मा कोई ऐसे बैठा है क्या जो तेरी पुरानी दुनिया को ठीक करे? तुझे समझ नहीं मिली इस ज्ञान में, सेवन डेज कोर्स में, कि परमात्मा आया है पुरानी दुनिया का विनाश करा के नई दुनिया स्थापन कराने।
तो तूने पुरानी दुनिया को ठीक करने के लिए लेटर में परमात्मा को कैसे लिखा? रूह रिहान में परमात्मा को कैसे कहा? तुझे समझ नहीं मिली थी सेवन डेज में? मुरली से कभी तुझे समझ नहीं मिली? तो पुराना सब ठीक करने की बात तूने कहां से रखी परमात्मा के सामने? तुझे होश नहीं था परमात्मा का कर्तव्य क्या है? तुझे कभी पता नहीं चला बच्चे? बहुतों ने कहा है बाबा ये ठीक करो, बाबा वो ठीक करो। बच्चे चिंता ना कर, मैंने कुछ नहीं किया, इवन तेरे ट्रेन का टिकट भी कंफर्म नहीं किया है। तुम भले मुझे क्रेडिट दे रहा है, पर मैं साफ कह रहा हूं मैंने कुछ नहीं किया है। तेरे पास योग बल अगर जमा था तो वो सारा योग बल खर्च हो गया और तेरा ट्रेन का एक टिकट कंफर्म हो गया। मुझे नहीं कहना, मैं क्रेडिट लेने आया ही नहीं हूं कि पदम गुणा शुक्रिया बाबा आपने मेरा ट्रेन का टिकट कंफर्म किया। मुझे कोई क्रेडिट चाहिए ही नहीं, मैं उसके लिए आया ही नहीं हूं यहां पर। जिस समय तूने परमात्मा से जो अर्जी की, तब तक जो योग बल जमा था उसी से तुझे मिला या तेरा योग बल गया। मिला तो भी गया और नहीं मिला तो भी गया। समझ की बात है। इसलिए बच्चे बरसों से तू खाली है, इतने साल हो गए तुझे ज्ञान में चलते। जरा देख मम्मा की जीवन कहानी, मम्मा ने सपने में भी कोई संकल्प उठाया हो तो अपने लिए इस संसार को लेकर। देख ब्रह्मा बाप की जीवन कहानी, ब्रह्मा बाप ने कभी कोई संकल्प उठाया हो तो अपने लिए इस संसार को लेकर, गलती से भी नहीं, गलती से भी नहीं। ब्रह्मा बाप को मना शरीर को खांसी हुई फिर भी खांसी ठीक हो जाए नहीं, दवाई की खांसी जो तुझे ठीक लगे, वाह ड्रामा वाह, वाह बाबा वाह, जल्दी ठीक हो जाए, नहीं नहीं, योग बल खांसी ठीक करने के लिए गवा दूं, इतना बड़ा योग बल, दवाई उपाय करता रहूंगा पर योग बल खर्च नहीं होने दूंगा, इतना बड़ा योग बल इसके लिए खर्च करूं। बच्चे माया बस संकल्प उठवाती है। माया, वो मूवी देखिए घोस्ट राइडर, उसमें देखना वो जो हीरो है ना, उसके पिताजी शरीर छोड़ने वाले थे, बड़ा दुख में था, क्या करे, कैसे बचाए, कैसे बचाए। तो शैतान आता है, कहता है कॉन्ट्रैक्ट साइन करो, मैं तुम्हारे पिताजी को बचा देता हूँ, उनकी जीवन वापस लौटा देता हूँ। तो पिताजी में मोह था, साइन कर दिया आपने खून से, कॉन्ट्रैक्ट फंस गया। माया ऐसे ही करती है। तुम्हारे जीवन में दुख आया, संकल्प उठवाती है, सिर दर्द ठीक हो जाए। माया हाजिर है, मैंने एक मुरली में भी बताया तुम्हें, माया हाजिर है। जैसे तुम कहते हो कैसे भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, ये सिर दर्द ठीक हो जाए, माया कहते ठीक है, तुम्हारा योग बल माया को। माया ने सिर दर्द ठीक किया। इवन बच्चे ट्रेन का टिकट भी तुम्हारा माया ने कंफर्म किया है, मैंने नहीं, क्योंकि ये संसार मेरा नहीं, इस संसार का एक कण भी मेरा नहीं, इसलिए मैं यहाँ इंटरफेयर नहीं कर सकता। या कोई भी इच्छा रखो, माया पूरी करती है, क्योंकि ये सारी माया पूरी है। बाप का संसार नहीं है बच्चे ये, इसलिए तो बाप कहता है इच्छा मात्रम अविद्या। कुछ भी संकल्प तुम्हारा, जैसे तुम संकल्प करते हो मन ही मन और सामने वाला वो बात करता है, तुम कहते हो आपको कैसे पता चला मुझे ये चाहिए? उससे नहीं पता चला, माया ने पकड़ा, माया ने पकड़ा तुम्हारा संकल्प, उसके अंदर डाल दिया, उसने वो किया, माया ने उसके द्वारा करवाया। संकल्प उठाया ही क्यों? उसका भी योग बल और तेरा भी योग बल माया को गया। इच्छा मात्रम अविद्या ऐसे ही कहा है क्या बाप ने? समझ है, इसलिए बच्चे तू खाली है, शरीर भी छूट जाए इच्छा नहीं रखनी है, सदगति निश्चित मिलेगी, निश्चित। इच्छा रखी योग बल गया। इसी को बाप कहता है कमाया और खाया, जमा कुछ नहीं किया। ऐसी तेरी हालत है सारी। इसलिए इतने वर्ष होने के बावजूद तेरे पास कुछ भी नहीं है बच्चे, nothing, you are completely empty, completely. माया ने तुम्हारी हम्टी डम्टी बना दी, एम्प्टी, तेरे पास कुछ नहीं है बच्चे। गागर है मिट्टी की खाली, तुझे लगता है उस गागर में तूने समंदर भरा है, सागर खाली है तू। ध्यान से चेक कर। इसलिए इस संसार में सपने में भी संकल्प नहीं उठाना है, इच्छा नहीं करनी है। माया तेरे आसपास तेरे अंदर ही बैठी है, ये तन ही माया का है। इच्छा उठी, थोड़ी देर में कंप्लीट होगा संकल्प।
जैसा योग बल वैसा संकल्प कंप्लीट। इसलिए बहुतों को लगता है जिनके पास सिद्धियां है हम संकल्प करते पूरा होता है। बच्चे आप नहीं करते हो, तेरे पास कितनी भी सिद्धियां हो, जब तक माया अलाउ नहीं करती संकल्प पूरा नहीं होगा। सिद्धियां माना बस तू इंस्ट्रूमेंट है संकल्प पूरा करने का। तुझे खबर ही नहीं माया क्या छीन रही है इच्छा करके। गलती से भी इच्छा नहीं करना किसी भी बात की, बस श्रीमत को पालन करना। इच्छा की कि तेरा योग बल सब गया, सब गया बच्चे। समझ की बात है। अच्छा संकल्प उठा, अच्छा अभी है ना मुरली के बाद हम आधा घंटा योग करेंगे, हुआ तो बोल मुझे। मुरली के बाद हम चिंतन में बैठेंगे, हुआ तो बोल मुझे। विपरीत उठा, मुरली के बाद जरा टहलने जाते हैं गार्डन में, आसानी से हो, योग बल समाप्त। वही तो बात है बच्चे। इसलिए अच्छा संकल्प नहीं उठाया जाता, अच्छा डायरेक्ट किया जाता है। मुरली के बाद आधा घंटा कोई योग करने का संकल्प नहीं उठाना है, सीधा बैठना है। माया को अगर तेरा अच्छा संकल्प पता चला, माया होने नहीं देती। विपरीत उठा, हर बात होने देगी, हर बात। समझ की बात है सारी सारी। चिंतन कर बच्चे अपने से, इसलिए सारी बातों को समझ, गलती से भी संकल्प ना उठा। तुम्हें संग बैठू, तुम्हें संग खाऊं, तू जहां रखे जैसे रखे, जो खिलाए जो पिलाए, बात समाप्त। तब बच्चे कुछ जमा होगा। इतने वर्ष तुझे ज्ञान नहीं था, तूने खर्च किया, तुझे खबर भी नहीं है, तुझे अभी गर्म हो रहा है और मन में ही आया बहुत गर्म हो रहा है, संकल्प उठाना। कोई ना कोई कूलर लेके आएगा, पंखा चलाएगा, एसी ऑन करेगा या फिर हवा चलेगी। ध्यान में रखना, माया ने कराया। यहाँ की हर सुख शांति माया देती है। सांसारिक, दैहिक, हर प्रकार की सुख शांति। जैसे तुझे लगा सब्जी में नमक कम है और मन हुआ अरे थोड़ा सब्जी में नमक कम है, तब तक कोई लेके आता है। तुझे लगता है पदम गुना शुक्रिया, आपने मेरे मन में आया और नमक लेके आ गए। माया ने संकल्प पहुंचा दिया, नमक लेके जाओ। बाप कहता है बात निराली है कि सबको नमक परोसो। समझ है बच्चे, इसलिए यहाँ जो है जैसा है, एज इट इज एक्सेप्ट।
तब बच्चे कुछ बात बनेगी, वरना संकल्प उठा खाली। जैसे ही संकल्प उठा योग बल समाप्त, जैसे इच्छा उठी योग बल समाप्त, तेरे पास कुछ नहीं बचेगा, नथिंग, नथिंग रहेगा बच्चे, शून्य। समझ है। और बच्चे तूने देह और देह के संबंध में सब खोया है, सब कुछ देह और देह के संबंध में, तुझे खबर भी नहीं। बाबा मिलन में बच्चे आते हैं, घर जाने के बाद एक दो तीन दिन, चार पाँच दिन, हफ्ते भर नशा रहता है, फिर खलास होता है। क्यों? क्योंकि इच्छाएं प्रकट की। इच्छाएं अगर बच्चे पैदा ना करें, इच्छाओं को जन्म ना दे, प्रकट ना करे, तो बाबा मिलन में जितनी शक्ति भरी कायम रहेगी, बिल्कुल कम नहीं होगी। बाकी बच्चे तेरी अपनी मर्जी, तुझे जो अच्छा लगे। ओम शांति। यूं तो है डबल ओम शांति, क्योंकि दो आत्माएं हैं, दोनों आत्माओं का स्वधर्म है शांत, बाप का भी स्वधर्म है शांत। बच्चे वहाँ शांति में रहते हैं, उसको कहा ही जाता है शांति धाम। बाप भी वहाँ रहते हैं। बाप तो सदैव पावन है, बाकी जो भी मनुष्य मात्र है वह पुनर्जन्म ले अपवित्र बनते हैं। बच्चे मनुष्य और देवता हमेशा वचनों पर ध्यान रखना। बाप तो सदैव पावन है, बाकी जो भी मनुष्य मात्र है वह पुनर्जन्म ले अपवित्र बनते हैं। आत्माओं को नहीं कहा। मनुष्य अपवित्र बनते हैं, पुनर्जन्म ले। आत्मा सदा की पवित्र है। ध्यान में रखना बच्चे इस बात, बस अपने इस कॉन्शियसनेस में रहना। मैं आत्मा सदा की पवित्र हूँ, मैं आत्मा सदा की पवित्र हूँ। देखना क्या होता है, समझ है बच्चे। मनुष्य अपवित्रता उससे जुड़ा ही हुआ है। मनुष्य से, मनुष्य और अपवित्रता अलग नहीं है, एक ही है। बाकी आपकी मर्जी बच्चे, जिस कॉन्शियसनेस में रहना है रहे। मनुष्य कॉन्शियसनेस में रहेगा दुख मिलेगा, आत्म कॉन्शियसनेस में रहेगा सुख मिलेगा। आत्मिक स्थिति में रहे और तेरे आसपास दुख आए, इम्पॉसिबल है बच्चे। दुख से छूटना है ना, अशांति से छूटना है ना, बाप का बनना है ना, आत्मिक स्थिति में रहे, बन जाएगा। समझ की बात है बच्चे। बाकी तेरी अपनी मर्जी। बाकी मनुष्य में रहेगा और रोता ही रहेगा, हर वक्त रोता रहेगा।
हर वक्त दुखी रहेगा, मनुष्य है, हर वक्त परेशान रहेगा, मनुष्य है बच्चे तू। जब जब तू चिंतित है, समझ जाना मनुष्य कॉन्शियसनेस में, इसलिए चिंतित है, बाकी और कोई बात नहीं बच्चे। ये बात नहीं कि तेरा योग कम हुआ है, मुरली कम पड़ी, नहीं बच्चे, ये तो सतयुग के लिए। मनुष्य कॉन्शियसनेस में है इसलिए दुखी है। आत्मिक स्थिति में रहे, अपने आप शांति है। शांति तेरे गले का हार है, सुख तेरा श्रृंगार है, प्रेम तो तेरे वाइब्रेशंस ही है। आत्मिक स्थिति उसमें रहने के बाद तू क्या पाना चाहता है अलग? बाकी बच्चे तेरी अपनी मर्जी, जिस कॉन्शियसनेस में रहना है रह। बाप बच्चों को कहते हैं, बच्चे अपने को आत्मा समझो। आत्मा जानती है परमपिता परमात्मा ज्ञान का सागर है, शांति का सागर है, उनकी महिमा है ना, वह सर्व का बाप है और सर्व का सदगति दाता भी है। तो सभी का बाप के वर्षे पर हक जरूर लगता है। आत्माओं का, मनुष्यों का मेरे वर्षे पर कोई अधिकार नहीं है। तू अगर आत्मिक स्थिति में है तो वर्षे पर तेरा हक है, वरना नहीं बच्चे। ऐसे नहीं कहना बाप का वर्षा हमें मिलेगा, किसे दूं बता? नाम रूप को, पद पोजीशन को, देह को, किसको दूं वर्षा? वर्षा तो मैं आत्मा को देता हूं, और आत्मा को वर्षा देने के लिए और आत्मा वर्षा लेने के लिए उपस्थित है। बच्चे चेक कर, आत्मा उपस्थित है क्या, चेक कर। अंत में यही होगा बच्चों, बहुतों की आत्मा उपस्थित ना होने के कारण उन्हें वर्षा नहीं मिलेगा, बल्कि उन्होंने पूरा जीवन पुरुषार्थ किया है। पूरा जीवन, पूरा जीवन अमृत वेला की है, मुरली सुनी है, पढ़ी है, नुमाज शाम किया है, अनगिनत बाबा मिलन की है, भट्टिया की है, पर आत्मा ही उपस्थित नहीं है। वर्षा नहीं मिलेगा, वर्षा खत्म हो जाएगा, फिर बचेगा नौकर चाकर दास दासी का कारोबार, फिर मजबूरन उनकी आत्मा को लाया जाएगा उनके अंदर, और जो बचा कुचा है वो उन्हें दिया जाएगा। हाजिर नहीं। कैसे होता है बच्चे? लाइन लगी है, नाम लिया जा रहा है, फलाना आ गया दे दिया वर्षा, फलाना दे दिया वर्षा, फलाना दे दिया वर्षा, तेरा नाम भी पुकारा जाएगा।
आत्मा। पर आत्मा उपस्थित ना होने के कारण तू आगे नहीं आ पाएगा, कुछ सेकंड रुका जाएगा, फिर अगला नाम, ऐसे करते करते वर्षा खत्म हो जाएगा। फिर लास्ट में देखेंगे बहुत सारे बच्चे, अब करे क्या? नौकर चाकर, दास दासी, दे दो अभी जो कुछ बचा है उनको दे दो, समाप्त करो। वर्षा जिसे चाहिए वो कहाँ है? आत्मा। बच्चे संभल कर रहे ना, हाँ फिर नहीं कहना बाप को कि बाबा हमने तो पूरा जीवन समर्पित कर दिया और हमें कुछ नहीं। बच्चे जीवन तो समर्पित किया, पर तू कहाँ है? तू कहाँ उपस्थित है? वर्षा किसे दूं मैं? समझ है बच्चे, वंडरफुल ड्रामा है। बाकी ड्रामा, बाप से वर्षा क्या मिलता है बच्चे जानते हैं। बाप है ही स्वर्ग का रचयिता, तो जरूर स्वर्ग का वर्षा ही देंगे, और देंगे भी जरूर नरक में। नरक का वर्षा दिया है रावण ने। इस समय सब नरकवासी है ना, तो जरूर वर्षा रावण से मिला है। और बच्चे वर्षे की और एक बात ध्यान से समझना इसे, जब वर्षा दिया जाएगा तो तेरे लौकिक परिवार वाले जो ज्ञान में चल रहे हैं वो भी तो हाजिर होंगे, कुछ न कुछ जमा होगा तो। गलती से भी वहां कॉन्शियसनेस जागृत हुआ, ये मेरे फलाने, सारा वर्षा खलास, वर्षा तुझ अकेले को मिलेगा। इसलिए बाप कहता है देह और देह के संबंध भूलो। वो कहेंगे ये हमारे, तूने कहा हाँ हाँ हमारे, समाप्त। बाप कहेगा इसे हटाओ, इसे वर्षा नहीं मिलेगा, दास दासी नौकर चाकर का भी नहीं मिलेगा, बचा कुचा संभल कर रहे ना। बस मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा न कोई। वर्षा चाहिए ना बाप से। जब ऐसी अवस्था होगी तब ही वर्षा मिलेगा, वरना बच्चे माफ करना। ड्रामा तेरी अपनी मर्जी। बाप से वर्षा क्या मिलता है बच्चे जानते हैं। बाप है ही स्वर्ग का रचयिता, तो जरूर स्वर्ग का वर्षा ही देंगे, और देंगे भी जरूर नरक में। नरक का वर्षा दिया है रावण ने। बच्चे लाइन ध्यान में आई, नरक का वर्षा दिया है रावण ने। तेरे पास क्या क्या है? देह, बुद्धि नरक की, घर, गाड़ी, बंगला, जमीन जायदाद, धन, किसने दिया है वर्षा? रावण ने। बच्चे रावण के वर्षे से मोह हटा, इसलिए तो बाप कहता है देह और देह के संबंधों को भूलो। तू चाहता है ईश्वर का वर्षा मिले, पर रावण का वर्षा छोड़ने के लिए तैयार नहीं, त्यागने के लिए तैयार नहीं। ये मेरे, ये मेरे, ये फलाने, ये फलाने, रावण के वर्षेदार। समझ है बच्चे, होश में आ। कब होश में आएगा? देह और देह के संबंधों को भूलेगा। मुरली सुनी नहीं कभी? हर पांच साल में रिपीट होती है ना, तो इतने सालों से ज्ञान में है, कितनी बार आया होगा ये महावाक्य कि नरक का वर्षा दिया है रावण ने, तो त्याग रहा है नरक का वर्षा। तुझे नहीं लगता नरक का वर्षा यह देह है, समर्पित कर दे यज्ञ में, मेरा नहीं है, बाप को दे दे, सब कुछ स्वाहा कर दे। रावण की जायदाद संभाल कर बैठा है, मुझे किसी का कुछ नहीं चाहिए भाई, तेरी बात जो मिलेगा तुझे मिलेगा। समझ के बात पकड़ के बैठा। ये मेरे माता पिता पति पत्नी बच्चे रावण के रिश्तेदार, रावण ने बनाए, और तुझे बाप इतने लंबे समय से कह रहा है और तू भी गा रहा है, त्वमेव माताश्च पिता त्वमेव। कहाँ का भाई गा रहा है तो कुछ अर्थ है कि नहीं उसका? त्वमेव माताश्च पिता त्वमेव, कहाँ बन, कहाँ बाप को बनाया है माता पिता? आज भी तेरे माता पिता में बुद्धि अटकी है और गाता है त्वमेव माताश्च पिता त्वमेव। बच्चे क्यों अपमान कर रहा है? समझ है बच्चे, तो सीधा बाप को गाली दे रहा है आरती करते करते, त्वमेव माताश्च पिता त्वमेव, और इधर माता पिता कोई और बनाए। समझ है बच्चे, तेरे बच्चे लौकिक और तू युगल रूप में खड़ा है, आरती कर रहा है, तेरा बच्चा भी गा रहा है त्वमेव माताश्च पिता त्वमेव, और आरती के बाद वो बच्चा किसी और के पास गया और कहा ये मेरे माता पिता, आपको कह रहा है आपने मेरे माता पिता नहीं हो, कैसे लगेगा? क्या करोगे? लगेगा कैसे? How do you feel? अगर आपके लौकिक बच्चे ने कहा आप मेरे माता पिता नहीं हो, किसी और को कहा ये मेरे माता पिता, तो सोचना बाप को कैसे लगता होगा। समझ है बच्चे, चिंतन कर पूरा पूरा सारी समझ की बातें।
नरक का वर्षा दिया है रावण ने। इस समय सब नरकवासी है ना, तो ज़रूर वर्षा रावण से मिला है। नरक और स्वर्ग दोनों है। यह कौन सुनते हैं? आत्मा। अज्ञान काल में भी सब कुछ आत्मा करती है, परंतु देह अभिमान के कारण समझते हैं शरीर सब कुछ करता है। हमारा स्वधर्म है शांत, यह भूल जाते हैं। हम रहने वाले शांति धाम के हैं, यह भी समझाना चाहिए कि सचखंड ही फिर झूठ खंड बनता है। भारत सचखंड था, फिर रावण राज्य झूठ खंड भी बनता है। यह तो कॉमन बात है। मनुष्य क्यों नहीं समझ सकते हैं? क्योंकि आत्मा तमो प्रधान हो गई है, जिसको पत्थर बुद्धि कहते हैं। जिसने भारत को स्वर्ग बनाया, पूज्य बनाया, उनको ही फिर पुजारी बन गाली देते हैं। बच्चे, आत्मा तमो प्रधान हो गई है, जिसको पत्थर बुद्धि कहते हैं। बच्चे देख, तेरी पत्थर बुद्धि है या पारस बुद्धि क्या है? चिंतन कर बच्चे अपने से, तेरी बुद्धि कौन सी है? समझ की बात, पूरा चिंतन कर बच्चे, चेक कर तेरी बुद्धि कौन सी है। तुझे अगर आत्मिक स्थिति समझ में आ रही, परमात्मा तेरा परम पिता है, परम माता है, ये समझ में आ रहा, तो तेरी बुद्धि पारस बुद्धि है। और अगर तेरी बुद्धि देह और देह के संबंधियों में अटकी और लटकी है, पत्थर बुद्धि है। सिंपल डेफिनेशन है पारस बुद्धि और पत्थर बुद्धि की। देख अपने आप को, तेरी बुद्धि क्या है? आज भी तुझे क्या लगता है तेरा पिता कौन? तू कंफर्म कर। तेरी माता कौन? देख, सब कंफर्म कर। और तेरे बुद्धि में अगर ये उत्तर आ रहा है तेरा पिता बाप, तो तू कहाँ है? तेरी माता बाबा शिव बाबा, तो तू कहाँ है बच्चे? मजेदार प्रश्न है, मजेदार है। बहुतों को समझ में ही नहीं आता, बस ऐसे ही गाते त्वमेव माताश्च पिता त्वमेव। वहां से अगर वो देवी देवता निकले और बोला अभी तू घर नहीं जा सकता, तूने मुझे माता पिता कहा है ना, इसी मंदिर में रहना पड़ेगा, घर नहीं जा सकता, ऑप्शन नहीं तेरे पास। और घर गया तो तेरा जो होगा जिम्मेवार तुम। तो बच्चे समझ है बच्चे। फिर कहेगा कहाँ इस मंदिर में आ गए, कौन से देवी देवता के पास आ गए। बच्चे बाप प्यार से समझा रहा, प्यार से कह रहा है, समझ में नहीं आता। समझ है बच्चे, समझदार बन, देख चेक कर तेरा माता पिता कौन, सारी समझ की बात है। तू बस बोलता है, करके नहीं दिखाता। बच्चे शरीर छोड़ने का समय आए तो काल के साथ जाने के लिए तैयार है, पर मेरे साथ शरीर में रहते चलने के लिए तैयार नहीं। अजीब बात है। मृत्यु पसंद है तुझे, पर परमात्मा पसंद नहीं। अजीब ड्रामा है। कैसी पत्थर बुद्धि है बच्चे, कितनी है देख। तेरे साथ अचानक अघटित हो जाए, संकल्प नहीं सभी बातों के लिए कट कर रहे हैं, तो तू राजी है, पर शुभ घटना घटित हो रही है तेरे उद्धार की, कल्याण की, उसके लिए तू राजी नहीं है, परमात्मा का बनने के लिए। अजीब बात है बच्चे, विचार करना। जिसने भारत को स्वर्ग बनाया, पूज्य बनाया, उनको ही फिर पुजारी बन गाली देते हैं। इसमें भी कोई का दोष नहीं। बाप बच्चों को समझाते हैं, यह ड्रामा कैसे बना हुआ है, कैसे पूज्य से पुजारी बने। बाप समझाते हैं, आज से पाँच हजार वर्ष पहले भारत में आदि सनातन देवी देवता धर्म था, कल की बात है, परंतु मनुष्य बिल्कुल भूले हुए हैं। यह शास्त्र आदि सब भक्ति मार्ग के लिए बैठ बनाए हैं। शास्त्र है ही भक्ति मार्ग के लिए, न कि ज्ञान मार्ग के लिए। ज्ञान मार्ग का शास्त्र बनता ही नहीं। बाप ही कल्प कल्प आकर बच्चों को नॉलेज देते हैं, है देवता पद के लिए बाप पढ़ाई पढ़ाते हैं, फिर यह ज्ञान प्राय लोप हो जाता है। सतयुग में कोई शास्त्र होता नहीं, क्योंकि वह तो है ज्ञान मार्ग की प्रालब्ध। इक्कीस जन्मों के लिए बेहद के बाप से बेहद का वर्षा मिलता है, पीछे फिर रावण का वर्षा मिलता है अल्पकाल के लिए, जिसको संन्यासी लोग काग विष्ठा समान सुख कहते हैं। दुख ही दुख है, इनका नाम ही दुखधाम है। कलयुग के पहले है द्वापर।
उसको कहेंगे सेमी दुखधाम। यह है फाइनल दुखधाम। आत्मा ही चौरासी जन्म लेती है, नीचे उतरती है, बाप सीढ़ी चढ़ा देते हैं, क्योंकि चक्र को फिरना जरूर है। बच्चे ध्यान में रखना बाप क्या कह रहा है। आत्मा ही चौरासी जन्म लेती है, माना कोई और है जो और ज्यादा जन्म लेता है। चौरासी लाख वो है मनुष्य। आत्मा के चौरासी जन्म है, मनुष्य के चौरासी लाख। समझ की बात है बच्चे, समझना पड़ता है। मनुष्य अगर रहे तो चौरासी लाख में जाओगे, आत्मा बने तो चौरासी में आओगे। चॉइस तुम्हारी, मर्जी तुम्हारी, आपकी मर्जी। मनुष्य बनना है या आत्मा में आना है। मैंने कह दिया है आत्मा ही चौरासी जन्म लेती है, बाकी मनुष्यों के तो चौरासी लाख है ही है। शास्त्रों में कहते हैं तिरासी लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे पशु पंछी पेड़ पौधा जानवर सबके जन्म होते हैं। उसमें जब पाप पुण्य समान हो जाता है तो चौरासी लाख हुआ मनुष्य जन्म मिलता है, एक ही मनुष्य जन्म। तुम्हें जो चाहिए ले लो, मुझे कोई आपत्ति नहीं, जो बनना है बनो, मैं तो सीधा ज्ञान दे रहा हूं। आत्मिक स्थिति में आओगे तो चौरासी जन्म, ये तो चौरासी लाख। समझ की बात है बच्चे, बाकी तेरी मर्जी, तुझे जो अच्छा लगे कर, सारी समझ। कोई बच्चे सोचेंगे ऐसे कैसे हो सकता है। बच्चे मुझे बता, जो क्लोन बनाए जा रहे हैं, क्या क्लोन आत्मा है? इस दुनिया में क्लोन जो तैयार किए जा रहे किसी किसी के, क्या उसमें आत्मा है? किससे बनाया? ऊर्जा से बनाया है। फलाने व्यक्ति का डीएनए ले लिया और क्लोन तैयार किया, अभी क्या आत्मा उसमें बैठी है? सिंपल बात है, ऊर्जा को पकड़ लिया है बस, उस ऊर्जा से सेम शरीर की रचना कर दी, कोई बड़ी बात नहीं क्लोन बनाना। वो पुरानी एंशिएंट टेक्नोलॉजी है बच्चे, क्लोन बनाना सब कुछ पॉसिबल है इस धरा पर, एवरीथिंग। बस ओपन माइंडेड रहो और ज्ञान को समझो।
सब तुम कौन हो चेक करो, ध्यान से चेक करो, मनुष्य या आत्मा। मर्जी तुम्हारी, चॉइस तुम्हारी है, जो बनना है बनो, मुझे कोई आपत्ति नहीं। सुख पाओगे तुम, दुख पाओगे तुम। और मैंने तो कहा है मेरे जो बच्चे हैं आत्मा है, अंत तक मुझे मिल ही जाएंगे, वो कहीं नहीं जाएंगे। इसलिए बाप बहुत मुरलियों में कहता है जिनका राजा बनने का पार्ट है वो बन ही जाएंगे कल्प पहले अनुसार, ड्रामा प्लान अनुसार, उसमें कोई आपत्ति नहीं। तू देख तुझ में क्या है, चेक कर। समझ है बच्चे। नई दुनिया थी, देवी देवताओं का राज्य था, दुख का नाम निशान नहीं था, इसलिए दिखाते हैं शेर बकरी इकट्ठे जल पीते हैं। सिंपल बात है बच्चे, इकट्ठे जल पीना कोई बड़ी बात नहीं। ईथर बदल गया, सब ठीक हो गया। शेर बकरी क्यों नहीं इकट्ठे जल पिएंगे? वह हिंसा का ईथर ही नहीं है। शेर को पता ही नहीं बकरी को मारना है, न बकरी को पता है शेर हमें खाता है। ईथर बदल गया, ब्रह्म तत्व, सबका कॉन्शियसनेस एक समान, वहां कोई ऊंच नीच है नहीं, सब समानता से चलते हैं। अति प्यार का, अति स्नेह का राज्य है बच्चे वो। पर उस राज्य में कौन जाएगा जो यहाँ समानता से चलता है? तुझे अगर लगता है तू ऊंच, वो नीच, तुझे प्रवेश नहीं मिलेगा। गलती से भी, गलती से भी किसी ज्ञानी योगी को लगता है मैं ऊंच, ये ज्ञान सुनने वाले नीच, तुझे एंट्री नहीं मिलेगी, बिल्कुल एंट्री नहीं मिलेगी। तू कितना भी ज्ञानी योगी हो, एंट्री देना मेरे हाथ में है भाई, सीधे कहता हूं। सतयुग मेरी जागीर है, बोल क्या करना है? मुझे ठीक लगा तू पात्र हुआ तो तुझे दूंगा, वरना नहीं दूंगा। कितनी भी मुरलियां आज तक मैंने जितनी मुरलियां सुनाई है, तुझे बाय हार्ट है, कंठ है, फिर भी नहीं दूंगा। बोल क्या करना है? मुझे गुण चाहिए, पात्रता चाहिए। है, है तेरे अंदर पात्रता? ऊंच नीच समझने वाले, ऊंचता नीचता करने वाले, सपने में भी ऊंचता नीचता करने वाले उस राज्य में नहीं जा सकते। समझ है बच्चे? बच्चे लक्ष्मी से श्री नारायण जी का जितना स्नेह है ना, उतना ही स्नेह चांडाल से भी है, समान।
एकदम समान है तेरी ऐसी अवस्था इस ईश्वरीय ब्राह्मण परिवार में, समानता में चलता है। जाना कहाँ है? समानता के राज्य में। समानता ला अपने अंदर पहले है क्या देख, नहीं है तो तू उस राज्य के लिए पात्र नहीं है। बिल्कुल समझ की बात है बच्चे, चिंतन कर। तुझे ऐसे तो नहीं लगता तू टीचर ज्ञानी योगी और ये स्टूडेंट बेअकल अयोगी अज्ञानी, ये कॉन्शियसनेस तो नहीं है तेरा। तू 20-30 साल से ज्ञान में चल रहा है, ये अभी अभी आए, इन्हें क्या अकल। नापास मेरे डिक्शनरी में। ये सिखाया किसने तुझे? ये अभी अभी आए, जो अभी अभी आया है अगर उसमें एडवांस पार्टी हो तो फिर कहेगा मैं अभी अभी आया हूं। तो किसने सिखाया तुझे ऊंच नीच का ज्ञान, समानता का ज्ञान? समझ में नहीं आता, समानता से चलना नहीं होता, संभल कर रहना। जिसके अंदर समानता का भाव है वही सतयुग में जाएगा। पॉइंट वन भी असमानता है, त्रेता मेरा नहीं है वो, वो सतयुग से जन्मा हुआ है। त्रेता युग को मैं मेरा कभी नहीं समझता, वो तो सतयुग से निकला हुआ है भाई, समझ है सारी की सारी। मेरे दुनिया में तू कभी नहीं आ पाएगा अगर तुझ में असमानता है, समानता नहीं है। संभल कर रहना बच्चे, वंडरफुल ड्रामा है। बाकी तेरी अपनी मर्जी, जो अच्छा लगे करता रहे। समानता में चल या असमानता में चल। जिनके अंदर प्रेम भाव नहीं है ईश्वरीय परिवार में एक दूसरे के प्रति समान स्नेह, जितना मुझ शिव बाप से स्नेह है साकार आकार निराकार से, उतना ही सबसे, जरा भी कम नहीं होना चाहिए। जितना बाबा से प्यार उतना ही परिवार के हर सदस्य से प्यार, तो मैं राजी हूं, वरना नहीं। माफ करना, जहां जाना है जाओ, जो पाना है पाओ, समान प्यार ध्यान में रखना। बाकी तेरी अपनी मर्जी, मैं वापस बार बार एक ही बात कह रहा हूं, तेरी मर्जी, सब समझ की बात है सारे के सारे। बच्चे चिंतन करना, तू पात्र है क्या देखना।
दुख का नाम निशान नहीं था, इसलिए दिखाते हैं शेर बकरी इकट्ठे जल पीते हैं। ये पता है क्या है? अभी जो बात कही उसी की बात है ये। पता है क्या है? शेर बकरी इकट्ठे जल पीते हैं। समझ है बच्चे, तू कभी बड़ा हो जाए ज्ञान योग में, ऊंचा हो जाए, तेरी अवस्था बड़ी ऊंची हो जाए, जिसकी अवस्था नहीं है ना उसके साथ भोजन करके दिखा, उसके साथ उसकी व्यवस्था में आराम करके दिखा, उसकी साधारण व्यवस्था में। शेर बकरी अपने को शेर समझता है क्या? तो बकरी के साथ जल पी के दिखा, दूसरे को बकरी समझता है। समझ की बात है, समझदार बन, दिखा करके मुझे। तू लंबे समय से ज्ञान में है ना, आदि वाला है ना, तो सबके साथ ऐसे मिलजुल के चल के दिखा, और ऐसा चल के दिखा कि देखने वालों को ये लगे तेरे हिसाब से जो बकरी है वो आदि वाले और तू अभी अभी आया है। इतना गरीब, इतना नम्र चल सकता है या अहंकार रहेगा, हम तो आदि वाले, हम तो बाप के साथ चलने वाले, बाप के साथ साकार में उठने बैठने वाले। समानता यहाँ तो ही वहां जाएगा, वरना बच्चे भूल जाना सतयुग, सपने में भी देखने को नहीं मिलेगा। अपने को बड़ा ना समझ, बहुतों में अहंकार है, समझ की बात है, बहुतों में है मैं बड़ा, तुम साधारण, तुम छोटे। किसने कहा भाई? बाप ने तो नहीं कहा कभी कोई बड़ा कोई छोटा। तूने कहां से डिसाइड किया मैं बड़ा तू छोटा? ऐसा जो समझता है ना, अब समझ जाना ये चांडाल जाति का है। चांडाल मैं सीधे बताता हूं, ऊंच नीच करने वाला जो कोई है, अपने को बड़ा समझने वाला और दूसरों को छोटा देखने वाला, इसका जन्म चांडाल ही है। कितना भी पुरुषार्थी हो, आदि वाला हो या अंत वाला हो, चांडाल। सीधा समझना, ऊंच नीच करने वाला चांडाल। समझ की बात है बच्चे।
सबको एक लाइन पे लाके ही रहूंगा। मजा देखना मेरा, वंडरफुल ड्रामा है बच्चे। मजा तो देख मैं क्या क्या करता हूं। एक लाइन पर सबको नहीं आए तो परमात्मा का है काम है, सब एक समान अवस्था में। और तू अगर ऊंचता में है तो संभल कर रहे ना। समझ की बात है। महाकाल की समानता की एक तलवार घूमेगी, सिर अगर ऊपर रहा ना तेरा कटेगा, संभल कर रहे ना, ऊपर रहा तो। और ऐसे नहीं कि सिर्फ ऊपर से घूमेगी, नीचे से भी घूमेगी। टांगे नीचे गई तो वो भी कटेगी। संभल कर रहे ना। महाकाल की और रुद्र की समानता की तलवार दोनों तरफ से घूमेगी। उसमें जो बैठे वो उसके बच्चे, बाकी नहीं। समझ है बच्चे, चिंतन करना अपने से। तेरे मन में क्या है, तुझे क्या लगता है, समझ की बात। जो बड़े बड़े ज्ञानी योगी है ना, बड़े बड़े ज्ञानी, उनको भी बिठाऊंगा। जिनको ज्ञान सुनाते थे उनको कहूंगा तू सुनाएगा भी ये सुनेगा, तू योग कराएगा ये करेगा। अहंकार गलाना तो पड़ेगा वरना मरेगा वो ज्ञानी योगी, और कोई उपाय नहीं है। समझ है। और इससे भी अहंकार नहीं गला, इससे भी तो जो ज्ञान सुनने वाले हैं ना, उसमें सबसे पत्थर बुद्धि जो है, पर वो रोज अटेंड करता है उनका ज्ञान, पत्थर बुद्धि। ये जो स्पीकर है ना, वो उसका ब्राह्मण या ब्राह्मणी, उसकी सेवा करनी, उसको जो चाहे बना के देना है और उसको तेरे जैसा बना के लाना है मेरे पास। मैं बेहद खतरनाक परमात्मा हूं, बेहद। कोई अगर अपनी ऊंची शान में रहता है ना तो तैयार रहना बच्चे। शान क्यों, अलीशान कर दूंगा ना, अली आएगा और अलीशान बना देगा। बस अलीशान बनते बनते होते होते परेशान नहीं होना और भाग नहीं जाना। समझ है बच्चे।
समझदार बन, चिंता करना अगर हो तो, और नहीं हो तो चिंतन करना और उस अवस्था में आना। सारी समझ की बातें हैं बच्चे, सारे के सारे। बाकी बच्चे तेरा ड्रामा वंडरफुल ड्रामा है बच्चे। बस मैं एक ही बात कहूंगा, अहंकार छोड़ और समानता में आ जा। हमेशा एक ही बात समझनी है, इस ब्राह्मण परिवार में सबसे लास्ट मैं हूं, सबसे नीच मैं हूं, सबसे शूद्र मैं हूं। ये मेरा परिवार सबसे ऊंच है, महान है। गलती से भी टकराव नहीं होगा, गलती से भी, सपने में भी नहीं होगा। इस धारणा में रहेंगे तो सबसे लोएस्ट मैं हूं इस ईश्वरीय ब्राह्मण परिवार में। भल तू कोई भी है, समझ है बच्चे, कोई भी है, बस यही समझकर चलना है। टीचर अगर अपने आप को स्टूडेंट से भी लो समझे ना, मैं ऐसे बना दूंगा ना उसे, सारे स्टूडेंट कहेंगे क्या टीचर है। पर टीचर अपने आप को स्टूडेंट से ऊंच समझता है, मैं नहीं बना सकता, माफ करना बच्चे, माफ करना, नहीं बना सकता। जिसने अपने आप को गिराया उसी को मैं उठाता हूं, नीच को ही मैं ऊंच बनाता हूं, शूद्र को ही मैं ब्राह्मण बनाता हूं। ये मेरा अपना तरीका है, बाकी तेरी मर्जी, तेरे अहंकार की, तेरे रावण की, तेरे माया की मर्जी, जो अच्छा लगे कर। मुझे बहुत पसंद है जो बच्चे परिवार में एक दूसरे के आगे छोटी छोटी बात के लिए हाथ जोड़ते हैं, बहुत पसंद है, हाथ जोड़ते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं परिवार में। आई लाइक देम, मुझे अच्छे लगते हैं वो बच्चे। और जिसके अंदर अहंकार है ना, हाथ ऊपर नहीं उठेंगे, उठेंगे तो ऐसे ऐसे नहीं रहेंगे। आप देखना, ऐसे हाथ नहीं आएंगे। किसी टीचर को देखा है स्टूडेंट को हाथ जोड़ते, अरे चलो सभी बाबा की श्रीमत ऐसे करते, नहीं, सभी को श्रीमत है बाबा की, ऐसे करना है। ये हाथ झुकने के नहीं है, न झुकाने के है, समान बनाने के हैं। समझ है बच्चे।
इससे माया माया को ये पसंद नहीं है। हाथ जोड़ने वाले के अंदर माया नहीं रहती। ये मुद्रा है, देखना ये मुद्रा है। मुद्रा शास्त्र पढ़ाओ तो पता चलेगा। हाथ जोड़ने वाले में माया कभी नहीं आती। इसलिए माया ना आए थोड़े समय के लिए सही, इसलिए भक्ति में यह हाथ जोड़ने का रखा है। एटलीस्ट माया ना आए। समझ है बच्चे, तू देख तेरा है स्वभाव संस्कार ऐसा। समझ की बात है बच्चे, दिखावा नहीं करना है, वो प्यार दिखना चाहिए इससे, प्यार। अभी मैं जोड़ रहा हूं, देखो क्या दिखता है, क्या महसूस होता है, देख महसूस करके समझ है। ऐसे नहीं भाई काट देगा महाकाल। समझ है, सारी चिंतन की बात, समझ की बात है। झुकना सीखो। परिवार में झुकना झुकना नहीं है बच्चे, वही स्नेह है। और ये जो बच्चे अच्छा पुरुषार्थ करने वाले झुकना नहीं जानते, इनके द्वापर के बाद बहुत बार सिर कटे लड़ाइयों में, दूसरे राजाओं ने काटे, उनके वहां के अहंकार के कारण नहीं काटे, संगम के अहंकार के कारण काटे। इसलिए जिन जिन राजाओं के सिर कटे हैं, समझ जाना कौन थे वो। समझ की बात है बच्चे, चिंतन कर। तू समझता है अपने आप को परिवार में सबसे लोएस्ट। अगर तू लोएस्ट है तो अपने आप उसकी बात मानेगा, उसको हाँ जी करेगा, हाँ जी, क्योंकि शूद्र क्या कहेगा, राय क्या देगा वो, ऐसे करो वैसे करो। समझ है, देख चिंतन कर अपने से। अहंकार समस्या है और कुछ नहीं। निकालना हो तो निकाल, नहीं निकालना हो अच्छा लग रहा हो मजा कर, मुझे कोई आपत्ति नहीं। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को पदम गुना पदम की पदम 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 गुना याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते नमस्ते।
अच्छा, ओम शांति।
और बच्चे ध्यान में रखना, संगम पर जिन्हें ये आदत है ईश्वरीय परिवार के लिए, विश्व के लिए, वही कल्प में ऐसे बनते हैं पूज्य स्वरूप वाले, दुनिया को ब्लेसिंग देने वाले। समझ है, जिन्हें आदत नहीं है ये पार्ट उनका नहीं है आशीर्वाद करने का, ब्लेसिंग देने का उनका पार्ट नहीं है। ड्रामा बच्चे, धारणा के लिए मुख्य सार है एक नंबर, जैसे बाप डायरेक्ट आत्माओं से बात करते हैं ऐसे स्वयं को आत्मा निश्चय करना है। इस कब्रिस्तान से ममत्व निकाल देना है। ऐसे संस्कार धारण करने हैं जो कभी कर्म कूटने ना पड़े। दो नंबर, जैसे बाप ड्रामा पर अटल होने कारण किसी को भी दोष नहीं देते, गाली देने वाले अपकारियों पर भी उपकार करते हैं, ऐसे बाप समान बनना है। इस ड्रामा में किसी का दोष नहीं, यह एक्यूरेट बना हुआ है। वरदान है, हर कदम में वरदाता से वरदान प्राप्त कर मेहनत से मुक्त रहने वाले अधिकारी आत्मा भव। जो है ही वरदाता के बच्चे, उन्हों को हर कदम में वरदाता से वरदान स्वतः ही मिलते हैं। वरदान ही उनकी पालना है, वरदानों की पालना से ही पलते हैं। बिना मेहनत के इतनी श्रेष्ठ प्राप्तियां होना, इसे ही वरदान कहा जाता है। तो जन्म जन्म प्राप्ति के अधिकारी बन गए। हर कदम में वरदाता का वरदान मिल रहा है और सदा ही मिलता रहेगा। अधिकारी आत्मा के लिए दृष्टि से, बोल से, संबंध से वरदान ही वरदान है। स्लोगन है, समय की रफ्तार के प्रमाण पुरुषार्थ की रफ्तार तीव्र करो। अच्छा, ओम शांति। सभी बच्चों के लिए माता पिता, बाप दादा और शिव बाप की तरफ से टोली स्वीकार हो। बच्चे टोली खाओ और बाप के बन सकते हो तो बनो, आत्मा होंगे तो बनेंगे, बाकी बच्चे वाह ड्रामा वाह। अच्छा, ओम शांति।
वाह बाबा वाह, वाह ड्रामा वाह, वाह रे मैं आत्मा वाह, वाह रे मेरा भाग्य वाह, वाह रे मेरा ईश्वरीय परिवार वाह, वाह रे मैं स्वराज्य अधिकारी आत्मा वाह। अच्छा, ओम शांति। मेरा बाबा, मीठा बाबा, प्यारा बाबा, पदम गुणा पदम गुणा पदम गुणा। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा। अच्छा, ओम शांति।
किसी दिन इस पर भी मुरली चलेगी। वाह ड्रामा, वाह वाह बाबा, मैं भाग्य स्वराज चलाएंगे किसी दिन। समझना ये क्या चीज है। अच्छा, ओम शांति।
खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा, खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा।
अपना परम पिता शिव, अपना परम पिता शिव, कितना है प्यारा प्यारा।
खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा, खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा। तुम सा कहाँ है कोई, पाए कहीं नहीं हम। तुम सा कहाँ है कोई, पाए कहीं नहीं हम। माया के तोड़ बंधन मन के मिटा दे जो, गम, माया के तोड़ बंधन, मन के मिटा दे जो गम। पाकर तुम्हें है चमका तकदीर का सितारा,
खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा। खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा। यह दिव्य ज्योति बिंदु है रूप कितना सुंदर। यह दिव्य ज्योति बिंदु है रूप कितना सुंदर। बच्चों ने है बसाया अपने हृदय के अंदर। बच्चों ने है बसाया अपने हृदय के अंदर। माता पिता सखा सब तू आँखों का है तारा।
खुश हो के गा रहा है
अब ये जहान सारा।
खुश हो के गा रहा है
अब ये जहान सारा।
अपना परम पिता शिव, अपना परम पिता शिव,
कितना है प्यारा प्यारा। खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा। खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा।